बहुत बढ़िया, good morning, good morning, very good morning, good afternoon. कहाँ से हो गया अभी सिदानी? चल अभी बहुत ध्यान से देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं, बहुत ध्यान से इसको देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं। बेटा इधर आओ, आफिया, अक्षत जैन, अमितोज अभी तबीयत ठीक नहीं हुई बेटा? सारे बीमार पड़े हुए हैं हमारे बच्चे, बताओ कष्ट में हैं, कोई बात नहीं। <clears throat> इधर आओ भाई सभी बालक, इधर आएंगे भाई सभी बच्चे और बहुत ध्यान से इसको देखेंगे, बहुत ध्यान से इस कॉन्सेप्ट को देखने सीखने की कोशिश करें। बेटा बातें नहीं प्लीज़ बच्चों, बातें नहीं करनी, बहुत ध्यान से कॉन्सेप्ट को सुनना है। सी सवाल आ रहा है भैया metallic बॉन्ड, कैसा बॉन्ड है ये? Metallic bond. सर ने क्या क्या पढ़ाया अभी तक मैं आपको बताता हूँ। सर ने सबसे पहले पढ़ाया जीवन में क्या पढ़ाया बताओ? सबसे पहले पढ़ाया आप लोगों को हाइड्रोजन बॉन्ड, और हाइड्रोजन बॉन्ड के दो टाइप पढ़ाए। फिर पढ़ाया van der Waals force, van der Waals force के पांच टाइप पढ़ाए या तीन दो प्लस दो वाले टाइप पढ़ाए। इसके बाद हम लोगों ने जो पढ़ाई की उस टॉपिक का नाम रहा, उस टॉपिक का नाम रहा क्या, अभी जो पढ़ा रहे हैं metallic बॉन्ड। फिर इसके बाद Ionic बॉन्ड, फिर कोवालेंट बॉन्ड, फिर डेटिव बॉन्ड, वो बॉन्ड वाला प्रोग्राम खत्म होगा, फिर हाइब्रिडाइजेशन पर मूव करेंगे, सी या मैं बोलूँ ल्यूइस पर मूव करेंगे। चलिए जी बात कर लेते हैं किसकी, metallic बॉन्ड की। बात कर लेते हैं किसकी बच्चा, metallic बॉन्ड की। तो let me talk about metallic bond. इधर आएंगे, इधर आएंगे भाई सभी बच्चे। आज आप लोगों को कम मेहनत करनी है और मुझे ज़्यादा मेहनत करनी है, बस ध्यान से इसको देखते चले जाएं। बहुत मज़ेदार तरीके से इन सभी कॉन्सेप्ट्स को मैं यहाँ पर कवर करा दूंगा। बहुत ध्यान से इसको आप लोग प्लीज़ देखें। टॉपिक बेसिक है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। जो बच्चा ईमानदारी से इसको पढ़ेगा उसके लिए ये टॉपिक बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से इसको सिखा दूंगा। सी metallic बॉन्ड के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। किसके बारे में बात कर रहा हूँ बेटा? Metallic bond. तो metallic जो बॉन्ड होता है बेसिकली तीन कैटेगरी में कैटेगराइज है। सबसे पहले है फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी। इसके लिए तीन बातें प्रपोज हुई हैं। सबसे पहली बात क्या है बेटा? Free electron theory. इसका दूसरा नाम है इलेक्ट्रॉन सी मॉडल। इसका तीसरा नाम है इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल। ठीक है। अब सर सवाल उठता है ये थ्योरी है क्या? यहां बेसिकली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिलेगा, पॉजिटिव चार्ज जिनको प्यार से लोग कर्नल के नाम से जानेंगे, कर्नल्स के नाम से जानेंगे, ठीक है। और फ्री इलेक्ट्रॉन या मोबाइल इलेक्ट्रॉन, That electron must be mobile, यानी कि फ्री। इनके अट्रैक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे बेटा? फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी बोलेंगे। और ये डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से गैसियस कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है, तो बोलते हैं इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल भी है। अभी सिखाऊंगा ये क्या है, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत मज़ेदार तरीके से चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। मैंने बोला इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी, या जनरली इसको इलेक्ट्रॉन सी मॉडल के नाम से जानते हैं, इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल के नाम से जानते हैं। बेटा जी एक टर्म और आती है जिसका नाम है Pauling theory. It is based on, it is based on रज्जो, मतलब रेजोनेंस, रेजोनेंस पर बेस्ड है। सर रेजोनेंस क्या होता है? जब कभी भी, जब कभी भी जीवन में, जब कभी भी जीवन में बॉन्ड बनता है तो एनर्जी रिलीज होती है। बहुत छोटी भाषा में सिखा दें तो रेजोनेंस एनर्जी हमेशा सिस्टम को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है, वो किसी भी माध्यम की स्टेबिलिटी हो, राइट। मैंने क्या बोला? मैंने बोला it is based on resonance, it is based on resonance. जो बैंड थ्योरी है, बी ई एन डी बोलते हैं इसको, बैंड। जो बैंड थ्योरी है it is based on moth, it is based on moth. Sir ये कैसी कैसी बातें कर रहे हो सुबह सुबह, है ना। मॉथ का मतलब क्या है यहां पर? Molecular orbital theory, molecular orbital theory, orbital theory. आपको मौत को बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाएंगे, बिल्कुल लगेगा आलीशान मौत हो रही है, ठीक है ना, मतलब कि जबरदस्त मौत है, बहुत बढ़िया तरीके से। मतलब मौत इज द फेवरेट टॉपिक, आप ऐसे समझो वो तुम्हारा फेवरेट टॉपिक रहे करेगा। चलो इसको दिल पे मत लगा लेना भाई, हमारे ऊपर कोई उल्टा केस लगा दे। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, बार बार तुम्हारा मौत पढ़ने का मन करेगा। Force of attraction between positive and negative, यहाँ जो नेगेटिव है वो इलेक्ट्रॉन है और वो मोबाइल होते हैं, और जो पॉजिटिव है वो क्या है, कर्नल्स है। सर नहीं समझ में आया, हमारे भी नहीं आया। देखो ये लिथियम है, ये लिथियम कौन सी स्टेट में प्रेजेंट है अभी? गैसियस। तुम एक काम करो, इस भाई साहब को कन्वर्ट कर दो किसमें, लिथियम प्लस में। कोई दिक्कत है यहाँ तक? ऐसा करोगे तो ऑब्वियस है आप लोगों को एनर्जी देनी पड़ेगी। इसी एनर्जी का नाम क्या पढ़ाया सर ने? Ionization energy. यार मेटल गैस में एक्चुअल में ना इसमें थोड़ा सा लोगों को मिथ होता है कि एक मेटल को पकड़ के गैस बनाना है। यार गैस नहीं बनाना होता, उसका दूसरे मेटल के साथ इंटरेक्शन इतना कम कर दो जैसे मानो गैस का इंटरेक्शन होता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? जैसे gas are very very less attracted to each other, gas के मॉलिक्यूल बहुत दूर दूर होते हैं, ऐसे ही इस मेटल को इसके जो परिजन हैं, जो इसके मित्र हैं, जो इसके सखा हैं, उनसे दूर कर दो, इतना दूर कर दो जैसे गैसियस मॉलिक्यूल रहते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि lithium in gaseous state plus charge. क्या तुम्हें समझ में आ गई? क्या तुम्हें ये बात समझ में आ गई कि गैस होने की वजह से इसको सर ने लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल। क्या लिखा हुआ है बेटा? Electron gas model. अच्छा, यहां फ्री इलेक्ट्रॉन होने की वजह से सर ने क्या लिखा है इसको? इसको लिखा हुआ है फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल या फ्री इलेक्ट्रॉन थियरी। क्लियर है भाई? अब मुद्दे की बात है यार, ये इलेक्ट्रॉन सी मॉडल क्यों लिख दिया फिर? तो चले सीखते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों की नॉलेज के लिए एक बात बता देता हूं। जब भी लिथियम से लिथियम प्लस बनता है ना बेटा, तो इस वाले पार्ट को बोला जाता है कर्नल। क्या बोला जाता है बेटा? कर्नल्स। इन्हीं को फिजिक्स में लोग कहते हैं होल्स। जब वो आपको जंक्शंस पढ़ाएंगे, सेमीकंडक्टर पढ़ाएंगे ट्वेल्थ क्लास में, तो इसी टर्म को बोलेंगे होल्स। और वही होल्स हमारे लिए क्या होते हैं? कर्नल्स होते हैं। और ये है वो फ्री इलेक्ट्रॉन जो किसी से बाउंडेड नहीं है, ये बेचारा घूमता रहता है। सर ये कहाँ घूमेगा? सर आपने बोल तो दिया घूमता रहता है, ये घूमेगा कहाँ भैया? इसका जरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना, ये तीन एलिमेंट, तीन इसका एटॉमिक नंबर होता है, तो electronic configuration must be one S two, two S one. After releasing one electron, तो भैया टू एस तो है ही है, इसके अलावा अगली खाली पी भी तो पड़ी है, पी, पी में क्या है? जीरो है। आराम से इसका इलेक्ट्रॉन घूमेगा, कभी यहां जाएगा, कभी यहां जाएगा, कभी यहां जाएगा, तो मतलब इट इज वेरी फ्री। चलो ये तो लिथियम हो गया, इसके नीचे सोडियम होता तो, तो सर यहाँ थ्री पी आ जाता, थ्री डी आ जाता, जो कि वेकेंट है। तो इन वेकेंट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है लाइक फ्री इलेक्ट्रॉन। बोलो बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो इसीलिए इसको बोला गया फ्री, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन थियरी। चलो अब मैं आप लोगों को बेसिक फंडामेंटल बात बता रहा हूं। मैं फिर कह रहा हूं भाई, अभी तक किसी बच्चे ने मुझसे केमिकल बॉन्डिंग का सी भी ना पढ़ा हो, घबराए नहीं। आज की क्लास इतनी धुरंधर समझ में आएगी कि उसको फील हो जाएगा कि जीवन में क्या उसने छोड़ रखा है। बहुत ध्यान से देखेंगे भाई सभी वाला, इधर देखेंगे सभी। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैं आपसे कह रहा हूं आप चुपचाप से ना ये ऐसे पॉजिटिव बना लो चार पांच, और ये पॉजिटिव क्यों बना रहे हैं? ये वही लिथियम पॉजिटिव है। और इन पॉजिटिव का नाम क्या था बता दो जरा सर, होल्स, या फिर आप इसको क्या बोलते हो, कर्नल्स। भाई पॉजिटिव का मतलब ये हो गया अब इनमें इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, या मैं कहूँ इलेक्ट्रॉन की एक्सेस नहीं है, तो कर्नल्स जो होते हैं ना बेटा वाइब्रेट करते रहते हैं। क्या करते रहते हैं? वाइब्रेट। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर दे दोगे तो हाईली वाइब्रेट करते हैं। ज़्यादा टेम्परेचर देने पर क्या होता है बेटा, हाईली वाइब्रेशन होता है। अब मैं क्या कह रहा हूं, ये जो तुम्हें बाकी का स्पेस दिखाई दे रहा है, जगह जगह इलेक्ट्रॉन भर दीजिए, जहाँ मन आए वहाँ भर दीजिए, जितना मन आए उतना भर दीजिए। तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से मॉडल के अंदर प्रेजेंट है। और मेरे प्यारे बच्चों, इस कर्नल का इस इलेक्ट्रॉन से, इस इलेक्ट्रॉन से, इस इलेक्ट्रॉन से जो भी अट्रैक्शन है, that all attraction is nothing but what, metallic attraction. और इसी metallic अट्रैक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, metallic बॉन्ड बोलते हैं। भाई बात समझ में आई या नहीं आई? एक बार दोबारा सुन लो, एक बार दोबारा सुन लीजिए सभी बालक। मैंने बोला कर्नल्स जनरेट कैसे होते हैं? जब इलेक्ट्रॉन आप बाहर निकालते हो। जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकालते हैं तो क्या जनरेट होता है? कर्नल। और कर्नल जब जनरेट होता है प्यारे बच्चों, तो कर्नल जनरेट होने का सेंस ही यही है कि जब कर्नल जनरेट होगा तो एक इलेक्ट्रॉन फिर इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। तो यहाँ से ये जो कर्नल है और इस इलेक्ट्रॉन का जो भी अट्रैक्शन है, इसी अट्रैक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं? Metallic attraction. For your kind information, metallic bond covalent bond से वीक होता है। कुछ बच्चे कह देंगे मेटल आयरन, आयरन मतलब टूट ही ना पाए। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? गलत स्टेटमेंट। आयरन का वहाँ बंच है, क्लस्टर है, वो अलग फैक्टर आ गया। अदरवाइज सबसे स्ट्रांग पाया जाएगा आयनिक, उसके बाद कोऑर्डिनेट कोवलेंट, और उसके बाद कहीं जाके metallic प्रेजेंट। आप याद होगा जब मैंने हायरार्की बताई थी तो ये बातें मैं पहले बता चुका हूँ। बहुत ध्यान से आप सुनो, <clears throat> मस्ती से कॉन्सेप्ट को पढ़ने की कोशिश करो। भैया मेरी बात समझ में आई? अभी कुछ कुछ बातें पल्ले पड़ गई कि metallic अट्रैक्शन के नाम पर <clears throat> जो metallic बॉन्ड पड़ा है उसका सेंस है it is nothing but force of attraction between kernel and the free electron. और फ्री इलेक्ट्रॉन कैसे फ्री है भैया? फ्री इलेक्ट्रॉन इसलिए फ्री है क्योंकि अलग अलग ऑर्बिटल में आराम से घूम सकता। मेरा एक सवाल, मेरा एक सवाल, तुमने तापमान दिया, जैसे जैसे तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे वैसे वैसे कर्नल वाइब्रेट करना शुरू कर देंगे, और वाइब्रेट करना शुरू कर देंगे तो इलेक्ट्रॉन का जो मोशन है, जो जिगजग भाग रहा था, वो कम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बता दो हाँ या ना। भाई कंडक्टिविटी किसकी वजह से? प्लस तो कहीं जाता नहीं है, इलेक्ट्रॉन ही मूव कर रहा है, और जब इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो उसको हम लोग बोलते हैं metallic कंडक्टिविटी। तो metallic कंडक्टिविटी का बेसिक रीजन है इस फ्री इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट, और आपने टेम्परेचर बढ़ा के कर्नल्स को जगा दिया, और कर्नल्स जब वाइब्रेट करेंगे तो इस एरिया को भरने की कोशिश करेंगे कि नहीं करेंगे अपने वाइब्रेशन से। तो बेटा जी जो ये इलेक्ट्रॉन है ये क्या काम करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन का स्पेस कम हो जाएगा घूमने के लिए। इसका मतलब टेम्परेचर के बढ़ने से जो metallic कंडक्टिविटी है वो क्या हो जाती है बेटा जी? Metallic conductivity decreases on increases temperature. इसका मेन लॉजिक है कर्नल की वाइब्रेशन। कर्नल के वाइब्रेशन से इलेक्ट्रॉन का स्पेस कम हो जाता है और उन्हीं स्पेस को ओवरकम कर रहा होता है कौन? कर्नल। तो बोलते हैं कि सर इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर पा रहा या कम मूव कर रहा है, इसलिए कंडक्टिविटी कम हो गई। मैं सिखाता हूं आपको लाइव एग्जांपल से, आप कभी भी देख लेना। अब तो शायद ये सुविधाएं गांवों तक पहुंच गई हैं, अदरवाइज जब पहले आप जैसे वायरल वायर के अंदर मेटल, अ, क्या बोलते हैं, अ, सिलिकॉन बहुत ज़्यादा डालने लगे हैं, जो आपका वायर होता है ना इलेक्ट्रिसिटी वायर, या मैं बोलूँ कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए बहुत सारी चीज़ें अब तो एक्स, मतलब एक्सपर्टाइज हो गया है। लेकिन पहले के समय में क्या होता था, प्रॉपर लोहे और कॉपर की वायर जाती थी प्रॉपर। दो नुकसान, सर्दियों में करंट ज़्यादा, गर्मियों में करंट कम। तो आपके अगर मतलब कोई गांव से जुड़ा हुआ है तो ये बात जानेगा कि गांवों में जब बहुत भीषण गर्मी पड़ती थी तो लाइट डिम आती थी। कोई रीजन बता दे भैया डिम क्यों आ रही है? क्योंकि जो वायर जाई है, गई हुई है वो एक metallic वायर है और metallic करेक्टर उसका भरपूर है। जब metallic करेक्टर भरपूर है तो metallic बॉन्ड बनेंगे, और तुमने ऊपर से सूरज को बोल दिया कि भैया तड़पा इसको, तो सूरज जब इस पर गर्मी फेंकेगा अपनी तो कर्नल जनरेट होंगे, और कर्नल जनरेट होने का मतलब अब जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो था जिसको आप करंट का नाम देते थे वो फ्लो कम हो गया, और कम हो गया तो कंडक्टिविटी कम हो गई, लाइट हो गई डिम। बोलो गेम समझ में आया कि नहीं आया? लॉजिस्टिक बातें समझ में आई, लेकिन ये कॉन्सेप्ट फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का नहीं। केमिस्ट्री में तो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर होते हैं, यानी कि लिक्विड होता है, और भैया लिक्विड को टेम्परेचर देने पर तो और ज्यादा टूटेगा, और ज्यादा टूटेगा तो ज्यादा कैटायन एनायन बनेंगे, और ज्यादा क्या होगी बेटा जी, मूवमेंट होगी। तो याद रखना, in electrolytic conductivity on increasing the temperature it will always increases, but in metallic conductivity on increasing the temperature metallic conductivity will decrease, and it is because of the kernel vibration. समझ में तो नहीं आया? हंड्रेड परसेंट क्लियर है कि कुछ रह गया इसमें से? तो इसमें से कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, बहुत आसानी से बात समझ में आ जानी। जैसा आज मैं कह रहा हूं कि आप लोग नोट ना करें, आज थोड़ा सुने, पूछो,
सर इसमें करने का कुछ मतलब
कोई मतलब नहीं है, होल है। कभी भी कोई स्पीसीज जब एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देती है तो कर्नल बन जाता है।
सर एक ग्रुप में अगर आएगा तो उसका इलेक्ट्रॉन भी
ग्रुप टू में आएगा तो जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन निकालना,
सर थ्री हो गया
टू एस ही तो है, टू एस तो टू पी भी तो खाली है,
सर एस से निकलेगा तो स्टेबल तो पहले से
टू पी में चला जाएगा, पहले से स्टेबल है तो ज़्यादा एनर्जी देके निकलेगा।
निकल जाएगा और फ्री हो जाएगा।
हाँ मान ले अगर मैं यहीं पूछ लूँ, इसकी जगह अगर मैं एम जी ले लूँ, सुन ले बच्चा, एम जी पे तूने एनर्जी दी तो एम जी किसमें टूट गया? प्लस टू, और ये किसमें टूट गया? और अच्छा metallic बॉन्ड बनाएगा भाई साहब अब ये, क्यों? क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है। Metallic bond is directly proportional to number of free electron, और फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब unpaired, they must be unpaired, paired नहीं होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? अनपेयर्ड होने चाहिए। मैं सिखा रहा हूँ, मैं आगे मूव करता हूँ।
फिर जैसे ये स्पेस घेर लेगा ये कर्नल और इलेक्ट्रॉन का वो तो होगा रिपल्शन।
हाँ, वो इस तरी-, वो इस तरीके से जिगजैग मोशन होता है कि एक दूसरे को रिपल्शन को क्या कर दें, मिनिमाइज कर दें। चलें आगे, कर्नल एक पॉजिटिव चार्ज है बस। चलें आगे, चलो ठीक है बेटा, इसको समझेंगे आज, ठीक है। चलो जी, बात कर लें भैया फिजिकल प्रॉपर्टीज की। किसकी बात कर लें बच्चा? फिजिकल प्रॉपर्टी की। तो फिजिकल प्रॉपर्टी में सबसे पहली जो प्रॉपर्टी आती है उसका नाम है metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ। क्या नाम है इसका? Metallic bond strength. और metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ बोले तो एमबीएस मैंने बोल दिया इसको। क्या बोल दिया? एमबीएस। आप खुद सोचो, आप खुद सोचो, टॉप टू बॉटम साइज बढ़ता है या घटता है? आप कहोगे sir top to bottom size बढ़ता है। जैसे जैसे साइज बढ़ेगा वैसे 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 चार्ज डेंसिटी कम होगी कि नहीं होगी? होगी। चार्ज डेंसिटी कम होगी तो क्या इलेक्ट्रॉन के साथ अट्रैक्शन भी कम हो रहा होगा? इसका मतलब metallic बॉन्ड कमजोर बन रहा होगा। सही बात। इसका मतलब ये हो गया सर metallic बॉन्ड की स्ट्रेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी साइज ऑफ द एटम से। यहां तक कोई दुख दर्द है किसी बच्चे को? और साइज ऑफ द एटम से इनवर्सली है तो सर आपने चुपचाप से यहां लिख दिया group. Top to bottom size बढ़ता है, इसलिए metallic बॉन्ड की स्ट्रेंथ क्या होती है? घटती है। अब ये बात तो अद्भुत है, लेकिन थोड़ा समझ में लेट आएंगी, सीख जाओगे तो मजा आ जाएगा इसमें। मैंने क्या बोला वो समझ में आया बेटा? समझ में आया मैंने क्या बोला? टॉप टू बॉटम बेटा साइज ना एटम का बढ़ता रहता है। जब साइज बढ़ेगा तो क्योंकि इनवर्सली है तो साइज बढ़ेगा, तो यहां देखो अगर ये पॉजिटिव का साइज बढ़ जाए, साइज बढ़ जाए मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी क्या हो रही होगी? कम हो रही होगी। साइज जब बढ़ गया तो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी कम, तो अट्रैक्शन भी तो कम हो गया, और अट्रैक्शन का ही तो सारा खेल था, जितना तगड़ा अट्रैक्शन उतना ज्यादा metallic बॉन्ड। तो सर बात आपकी सटीक है और समझ में आ गई भैया। पहला पॉइंट हो गया क्लियर। मैं प्रॉमिस कर रहा हूं आप लोगों को, इस क्लास के अंतिम छोर तक पहुंचते पहुंचते आप लोगों को फील हो जाएगी केमिस्ट्री, कि केमिस्ट्री कितनी अद्भुत चीज है। लेकिन फील उसी को होगी जो बना रहेगा प्रॉपर और सुनेगा मेरी एक एक बात को, इसलिए बहुत धीरे धीरे समझाने की कोशिश कर रहा हूं।
एमबीएस बोले तो metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ बताइए। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. Sir क्या बेसिक सवाल पूछ रहे हो। कुछ बच्चे क्या काम करते हैं, top to bottom metallic strength बढ़ जाती है। भाई metallic बॉन्ड की स्ट्रेंथ टॉप टू बॉटम घटती है। जो बॉन्ड बन गया top to bottom metallic correct, मतलब समझ रहे हो ना, इलेक्ट्रॉन डोनेशन तो बढ़ रहा है, लेकिन वो आप रीजन कोई दूसरा बता रहे हैं। मैं जो बॉन्ड पढ़ा रहा हूं उस बॉन्ड का नाम क्या है बेटा? metallic. आप जो रीजन दे रहे होते हैं वो किसका दे रहे होते हैं? आयनिक। तो इसलिए बच्चा फंस जाता है उसमें। भाई मेटल का मेटल से ही बॉन्ड बना, तब तो जो मैंने बोला वो सही है कि top to bottom metallic bond strength क्या होगी बेटा? घटेगी। और मेटल का नॉन मेटल से बॉन्ड बना तो भैया फिर तो बढ़ेगी, क्योंकि मेटल वो होता है जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करे, फिर रिपल्शन फैक्टर साइज जो है मूव करेगा। बात सुंदर है लेकिन बड़ी है, धीरे समझ में आएगी। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium का ऑर्डर आपको बता दिया, और सेम ऑर्डर होता है सब्लिमेशन एनर्जी का। सब्लिमेशन एनर्जी क्या होती है? जब किसी सॉलिड को डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट करते हैं, इसी को बोलते हैं हीट ऑफ एटमाइजेशन। एटम को तोड़ने यानी कि बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो एनर्जी चाहिए उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? हीट ऑफ एटमाइजेशन के नाम से जानते हैं। इन शॉर्ट में कह सकता हूं top to bottom metallic bond strength क्या होगी बेटा जी? घट जाएगी। नेक्स्ट, metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ और किस फैक्टर पे डिपेंड करती है? That will be depend upon the number of electron which is participate in the bonding. और ये कौन से इलेक्ट्रॉन है बेटा? ये कौन से इलेक्ट्रॉन है सर? ये फ्री इलेक्ट्रॉन है। जितने ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे, जैसे ए एल प्लस थ्री ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन है, तो जितने ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे उसके केस में उतना अच्छा metallic बॉन्ड बनेगा। इसका मतलब in a period metallic bond strength is always increases. तो क्या सीखे? Top to bottom metallic bond strength क्या होगी? घटेगी। Left to right metallic bond strength क्या होगी? बढ़ेगी। तुम सीख पाए नहीं सीख पाए? बट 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 ये किस केस में काबू नहीं, काम नहीं करता? डी ब्लॉक के केस में। डी ब्लॉक में जेड इफेक्टिव बढ़ जाता है। डी ब्लॉक में top to bottom Z effective क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। इसका मतलब metallic bond strength of D block metals generally increases down the group because of Z effective increases. अर्थात three D series, four D series, five D series, scandium Y और एल ए वाली जो सीरीज है, इनमें मुझे अरेंज करने के लिए आ जाए तो मैं यही कहूंगा कि जो metallic बॉन्ड की स्ट्रेंथ है वो फाइव डी की ज़्यादा है then four D then three D. क्या मेरी बात समझ में आई प्यारे बच्चों? I am telling you, अद्भुत कॉन्सेप्ट है। आप लोगों ने चैप्टर कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, सीखा होगा। जब मैं इसको कवर करा दूंगा तो आपको ज्ञान मिलेगा कि सर ने ऑर्गेनिक की काफ़ी सारे जो ट्रिक्स एंड टूल्स हैं वो इसके अंदर कवर करा दिया है। बहुत ध्यान से इसको प्लीज़ देखें, कॉन्सेप्ट को समझे प्यारे बच्चों। मैंने बोला metallic bond strength is directly proportional to दो फैक्टर, टॉप टू बॉटम घटेगी, लेफ्ट टू राइट बढ़ेगी। तो top to bottom D block में क्या होना चाहिए था? घटना चाहिए था, लेकिन टॉप टू बॉटम बढ़ गई। उसका रीजन क्या रहा? जेड इफेक्टिव। जेड इफेक्टिव बोले तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। कौन सा चार्ज है? Effective nuclear charge. Hope this concept is quite clear. चलो जी, हजम करना भाई आप लोगों को, आगे चलते हैं। पॉइंट नंबर चार, सॉफ्टनेस। आप बताओ सॉफ्टनेस का मतलब क्या हो गया? जो metallic बॉन्ड बहुत तगड़ा बना रहा है वो सॉफ्ट होगा या स्ट्रांग होगा? स्ट्रांग होगा। इसका मतलब metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ जिसकी कम है वो सॉफ्ट होगा, होगा कि नहीं होगा? अच्छा, top to bottom metallic bond strength क्या होती है? कम, लेफ्ट टू राइट बढ़। तो बताओ सबसे कम किसकी होती होगी? सीजियम। तो कोई तुमसे पूछे सबसे सॉफ्ट मेटल कौन सा है? सीजियम। सीख पाया नहीं सीख पाए? क्योंकि सीजियम जब सीजियम से बॉन्ड बनाए बैठा होगा तो उस समय सीजियम बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट होगा, लचीला होगा। क्या मेरी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? तो प्यारे बच्चों ये पॉइंट तो क्लियर है, इसको बताने में क्या ही फायदा। टेम्परेचर मैंने बता दिया, तापमान को बढ़ाओगे तो metallic बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या पड़ेगी बेटा? कमजोर हो जाएगी। और इसका रीजन है कर्नल्स की वाइब्रेशन। वाइब्रेशन बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन फ्लो कम होगा, अट्रैक्शन कम होगा, और ये डेटा ऐसा दिखेगा जैसा दिख रहा है। बोलो हाँ या ना में जवाब दे दो। क्या मेरी क्लास के प्रत्येक बच्चे को बेसिक और फंडामेंटल बातें क्लियर है? कोई दुख दर्द हो तो बोल बेटा, बोल।
सोडियम पोटेशियम ये भी तो फोर नाइन्टी थ्री का तो रहता है।
हाँ हो जाएगा।
वो तो ऊपर होता है।
ऊपर होते तो क्या हुआ, मतलब लेफ्ट टू राइट बढ़ रही है ना, टॉप टू बॉटम तो घट ही रही है। तो ये वाले जो मेटल होंगे, इधर वाले बोरॉन हो गया, एल्युमिनियम हो गया, गैलियम हो गया, ये थोड़े से ज़्यादा। हाँ वही तो लिखा है, ये अगर घटेगा तो ये बढ़ेगा, तभी तो इन्वर्सली है, तभी तो इन्वर्सली है बेटा। नहीं, अरे समझ में आया कि नहीं आया? बोलो भैया, बात समझ में आ गई? चलो जिनको समझ में आ गई है हमारे इन सवालों के आंसर करें। सॉफ्टेस्ट एस ब्लॉक मेटल, मजा आ गया। Hardest S block metal, hardest S block metal, कोई बच्चा बताए भाई। Hardest S block metal, lithium, क्यों? सोडियम। हे खत्म बच्चों, हे खत्म बच्चों, इधर देखो, अरे सुन लो, beryllium is the right answer. हे खत्म बच्चों सुनो, है लीने की रब से फरियाद, यही तो डेटा है। बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी, यही तो प्रोग्राम था। तो टॉप टू बॉटम बेटा घटता है, लेफ्ट टू राइट बढ़ता है। तो यहाँ से यहाँ गए तो मिनिमम मिला, और ऐसे ब्लॉक पूछा है ना, कोई वो थोड़ी पूछा है।
क्या आंसर होना चाहिए था? बेरिलियम। अच्छा, अगला पॉइंट है ऐसे ही, metal are malleable and ductile. ये तो बचपन में सीखा था, इसको क्या ही प्रकाश डालूं, ठीक है। फर्स्ट ग्रुप में लिथियम ही होगा। नेक्स्ट है metallic lustre is due to the oscillation of surface element by the absorption of light energy. ये कह रहे हैं जो लस्टर बन जाता है, क्लस्टर जिसको आप लोग बोलते हो, this is due to the, uh, oscillation of the surface element by the absorption of light. ये कह रहे हैं कि लाइट को एब्जॉर्ब करता रहता है, करता रहता है, करता रहता है, तो कैसा कन्वर्ट हो जाता है बेटा, लस्टर स्ट्रक्चर हो जाता है इसका, राइट। मतलब बेसिक टर्म है, ऐसा समझ के चलो। Metals are good conductor of heat and electricity. कितनी सुंदर बात लिखी है, तसल्ली हो रही है, मन को तसल्ली हो रही है कि नहीं हो रही? पढ़ा रहे नाइन्थ क्लास, बताओ हाँ या ना। नेक्स्ट है बेटा, देखो मैंने लिखा है कंडक्टिविटी ऑर्डर बता दो, एजी का, कॉपर का, एयू का, एएल का। भाई कंडक्टिविटी ऑर्डर कौन बालक बता देगा मुझे इसका? आप बताओ, जो तुम्हारी मम्मी या वो कुछ पहनती होंगी गोल्ड का, वो करंट लगा दोगे तुरंत लग जाएगा करंट? नहीं लगेगा, लेकिन थोड़ा कम, बात समझ में आ रही है। लेकिन सिल्वर की कंडक्टिविटी क्या मिलेगी maximum, then copper, then AU, then aluminium. ये गेम समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा बेटा? This is the order of conductivity, this is the order of conductivity. बस एज इट इज फॉलो करना है, जैसा पढ़ा रहा हूँ, जैसा पढ़ा रहा हूँ एज इट इज इसको फॉलो करना है। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? पक्का? तो ये बेसिक बातें आप लोगों को, अमितोज इसको समझ बेटा, बहुत ध्यान से समझ, ये बेसिक और फंडामेंटल बातें तुझे बेटा क्लियर होनी चाहिए। चलो अब यार मुद्दे की बात यह है, मुद्दे की बात यह है कि अब जो मैं सिखाने जा रहा हूँ उसका नाम है, देखो metallic बॉन्ड खत्म अपना, ठीक है, इतना ही metallic बॉन्ड है, और ये भी ज्यादा बता दिया वरना एक स्टेटमेंट दी जाती है, ठीक है ना। Metallic बॉन्ड खत्म, वीबीटी और आप लोगों का एमओटी ये बाद के टॉपिक है, बाद में सीखते हैं। अभी metallic बॉन्ड का एक पार्ट जिसको आपने इलेक्ट्रॉन सी मॉडल बोल दिया। भाई इलेक्ट्रॉन सी मॉडल क्यों बोलते हैं इसको? समुद्र सा दिखाई देता है ये, इलेक्ट्रॉन का समुद्र, तो बोलते हैं इसको क्या बेटा? इलेक्ट्रॉन सी मॉडल। रीजन समझ में आ गया इसको ये नाम क्यों दिए गए? चलो आएँगे भाई सभी बच्चे। अब मुद्दे की बात है, why chemical bond are form, why chemical bond are form. भाई केमिकल बॉन्ड क्यों फॉर्म होते हैं सर? पहला तो रीजन यही है सर जो आप बोल रहे हो, क्या भाई सवाल आ गया why chemical bond is formed. तो सबसे पहली बात आती है, सबसे पहली बात आती है to complete, to complete their octet.
ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। ऑक्टेट एंड डुप्लेट बोल सकते हो, बाकी ऑक्टेट ही बोलो। ऑक्टेट का मतलब होता है आउटर मोस्ट में, आउटर मोस्ट सबसेल में कितने इलेक्ट्रॉन के पाए जाना बेटा? आठ इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस। आउटर मोस्ट सबसेल में आठ इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस को ही क्या बोलते हैं बच्चा? ऑक्टेट का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं इसको? ऑक्टेट का नाम देते हैं। चलिए भाई बात कर लें, why chemical bond are formed. Chemical bond क्यों बनते हैं? सबसे पहली बात टू कंप्लीट द ऑक्टेट, और दूसरा है फॉर स्टेबिलिटी। फॉर स्टेबिलिटी मतलब अपने आप को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने के लिए। और स्टेबिलिटी दो प्रकार से हो सकती है, एक तो ऑक्टेट आपको बता दिया, और बाय डिक्रीजिंग इट्स एनर्जी, और कौन सी वाली energy? Potential energy. Potential energy को कम करके भी स्टेबिलिटी प्राप्त की जाती है। अब ये कोई ना पेपर वेपर में पूछना तो है नहीं यार, ठीक है ना, लेकिन हमारा काम है भाई कि चीज़ों को पूरा एक बार पढ़ा दें, इसके बाद जो हो सो हो। थोड़ा इसको समझने की कोशिश करेंगे भाई सभी बालक, ठीक है। चीज़ें बेहद बेसिक है भाई। ये जो मैंने ऑर्डर लिखा है ना, यहाँ लिखा है पोटेंशियल एनर्जी, और यहाँ लिखना चाह रहा हूँ मैं रेडियस यानी कि डिस्टेंस। आपको एक बात बताता हूँ, इसका कर्व कैसा जाता है। इसका कर्व ना ऐसे जाता है, ऐसा कोई कर्व है। कर्व का सेंस ये है कि पहले क्या होता है, यहाँ पर ना मॉलिक्यूल बहुत बहुत दूर होते हैं बेटा, और इतना दूर होते हैं कि एस एच कोई बहुत भारी भरकम अट्रैक्शन नहीं होता, कोई ज़्यादा अट्रैक्शन तो नहीं है, क्योंकि रेडियस क्या है, इधर देखो ना डिस्टेंस क्या है बहुत ज़्यादा, यहाँ हो ना आप तो ये आर ही तो है। अब आर को तुम घटाते चल रहे हो, घटाते चल रहे हो, घटाते चल रहे हो, तो क्या होगा, पहले ये थोड़ा सा पास आएँगे और फाइनली इस वाले पॉइंट पर क्या कर जाते हैं, ये ओवरलैप कर जाते हैं। तो जहाँ पर ये ओवरलैप करें ना बेटा, इस वाले पॉइंट की जो एनर्जी है उसको हम लोग बोलते हैं बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या बॉन्ड एनर्जी। बॉन्ड एनर्जी तब, तब जब एनर्जी रिलीज हुई हो, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी तब जब आप बॉन्ड को तोड़ रहे हो, राइट। तो जैसे ही बॉन्ड बना तो उस एनर्जी को हम लोग क्या बोलेंगे, बॉन्ड एनर्जी। और इस पर्टिकुलर टाइम पर जो डिस्टेंस था, इसी डिस्टेंस का नाम होता है बॉन्ड लेंथ।
नहीं बात समझ में। बॉन्ड एनर्जी इज व्हाट कि सर वो एनर्जी, तो आप देख रहे हो पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव कर्व में आ रही है, और बॉन्ड लेंथ क्या है कि सर उस पर्टिकुलर पर कितना डिस्टेंस था, वो इसी को इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस बाद में बोल दिया गया है, राइट। तो क्या ये बेसिक और फंडामेंटल बात समझ में आई कि सर पोटेंशियल एनर्जी को कम करने और ऑक्टेट को पूरा करने के लिए बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है, बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। क्या ये बातें क्लियर हो गई भाई सभी बालक, बालकों को? तो कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। चाहो तो थोड़ा बहुत रफ में पीछे लिख सकते हो जहाँ आपको ज़रूरत हो कि इसको हम लोग लिखना चाहिए। चलिए हो जाएगा भाई अमितोज, अमितोज, अक्षत, आफिया, श्रेष्ठ, सिधानी।
और इंटरन्यूक्लियर
आर इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, डिस्टेंस वर्सेस पोटेंशियल एनर्जी का कर्व है। Aafia do message to me, Achint, Aariv, Avyakat, Shreshtha, Sidhani, जल्दी से मैसेज करके बताओ मुझे। चलिए इधर आएँगे सभी बालक।
वो बॉन्ड बनने के बाद पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो जाती है।
हाँ, बॉन्ड बनने के बाद टूटने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है फिर। चलो भाई इधर आओ बच्चा। इसके बाद अब मैं शुरू करने जा रहा हूं एक टॉपिक जिसका नाम क्या होगा बेटा, आयनिक बॉन्ड। और आयनिक बॉन्ड में आप लोग क्या-क्या सीख सकते हो, आयनिक बॉन्ड में आप लोग क्या-क्या सीख सकते हो, क्या-क्या बेसिक पैरामीटर हैं जो आपको आयनिक बॉन्ड के सीखने चाहिए। आयनिक बॉन्ड के अंदर आप लोग क्या-क्या चीजें सीख सकते हो। सुनो भाई, मैं यहां लिख रहा हूं आयनिक बॉन्ड या आयनिक कंपाउंड। आयनिक बॉन्ड सुन ले बेटा, आयनिक बॉन्ड की डेफिनेशन में आप लोग ऐसे लिख देते हो, क्या लिख देते हो मैं बताता हूं। सबसे पहली बात लिख देते हैं, एक यहां होता है बेटा मेटल, और ये बॉन्ड किसके साथ बनाता है, नॉन मेटल। ऐसा किताब कहती है, मैं नहीं कहता, मेरे अनुसार तो पूरे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर पॉसिबल ही नहीं है। Complete transfer of electron from metal to non metal. और आपको ये बात सिखाई है मैंने, मेटल का ये नारा है, इलेक्ट्रॉन नहीं हमारा है, मेटल से ही जाएगा। किसकी तरफ, नॉन मेटल की तरफ। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बोला NaCl, तो ये Na है और ये कौन है बेटा, Cl। तो क्या होता है, Na कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर बेटा, Na प्लस, और Na प्लस है तो ऑब्वियस है इसने एक इलेक्ट्रॉन किसको दे दिया, इसको। तो जब ये इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये क्या हो जाएगा, Cl माइनस। बस इसी अट्रैक्शन का नाम क्या है बेटा जी, आयनिक बॉन्ड। इसी अट्रैक्शन का क्या नाम हो जाएगा, आयनिक बॉन्ड। क्या शब्द समझ में आ गए? आयनिक बॉन्ड का मतलब हो गया, आयनिक बॉन्ड का मतलब हो गया कि whenever Complete transfer of electron, right, याद रखना, complete transfer of electron from metal to non metal, complete transfer of electron from metal to non metal. अच्छा, इस बॉन्ड की कोई डायरेक्शन नहीं होती, तो किताबी ज्ञान के अनुसार इसको ओमनी डायरेक्शन, यानी कि ओमनी मतलब किसी भी डायरेक्शन में, है ना, या फिर इसको बोलते हैं डायरेक्शनलेस, डायरेक्शनलेस। और जब भी आयनिक बॉन्ड बनता है तो आप ना तो उसकी हाइब्रिडाइजेशन कैलकुलेट कर सकते, ना ही इसकी जियोमेट्री कैलकुलेट कर सकते, ना ही इसके अंदर कोई आइसोमेरिज्म कैलकुलेट कर सकते। यानी कि आप ये तीनों चारों प्रॉपर्टी कोवेलेंट कंपाउंड में देखोगे, कहाँ नहीं देखोगे बेटा, आयनिक कंपाउंड में ये प्रॉपर्टी आप लोग जो है नहीं देखेंगे, राइट। तो ये बातें आप लोगों को समझ में आ जानी चाहिए। नेक्स्ट, अगर आयनिक बॉन्ड बनाए तो इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है, बहुत बहुत ज़्यादा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगभग लगभग 42 किलोजूल से लेके स्ट्रॉन्ग वाला जो करेक्टर है वो कितना था, 260 270 किलोजूल में। तो हाई एनर्जी इज रिक्वायर्ड, इसका मतलब high melting point and boiling point is observed over there. सही बात है, जो भी आयनिक बॉन्ड बनाएगा उसके अंदर क्या मिलेगा, high melting point and boiling point मिलेगा। पांचवी बात अगर मैं आप लोगों से पूछूँ, जर्नली क्या होता है, जर्नली बोल रहा हूँ, जर्नली अच्छे मेटल कौन है बेटा, एस ब्लॉक के metal. Generally S block element, generally S block elements form कौन सा bond, ionic bond. Generally S block के एलिमेंट आयनिक बॉन्ड बनाना पसंद करते हैं या, या आयनिक बॉन्ड बनाते हैं। Generally S block element form ionic bond, S block के एलिमेंट आयनिक बॉन्ड बनाते हैं। बोलो शब्द समझ में आ गए कि नहीं आ गए? यहाँ तक कोई दुख दर्द है भाई किसी बालक को नहीं होना चाहिए। चलिए मैं आप लोगों को एक कंसेप्ट समझा रहा हूँ यहाँ पर, उसको सीखिएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि यही डिसाइड करेगा कि कितना अच्छी तरीके से डेटा आपको समझ में आ रहा है। बेटा जी मुझे एक बात बताओ, आयनिक बॉन्ड का लॉजिक ले लेते हैं NaCl से। देख ये Na है और तू ये बात जानता है कि Na को मैं गैसियसली बना लाया, आपने उसके दूसरे एलिमेंट से बहुत दूर कर दिया, तो मैंने क्या काम करा, इस गैसियस से कन्वर्ट कर दिया इसको किसमें, Na प्लस में, और वो कौन सी स्टेट में, गैसियस। तो जो एनर्जी दी होगी उस एनर्जी का नाम क्या रहता है बेटा, आयोनाइजेशन एनर्जी। क्या नाम है इसका, आयोनाइजेशन एनर्जी। पता है ना, पढ़ लिया होगा तूने कि इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो एनर्जी चाहिए उस एनर्जी का नाम क्या है बेटा, आयोनाइजेशन एनर्जी। अब एक बात बता, यहाँ एटॉमिक इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूँगा तो 281 आएगा, और यहाँ लिखूँगा तो ये क्या आ जाएगा? टू एट। क्या इसने ऐसा अपनी ऑक्टेट को पूरा करने के लिए किया? तो बोला गया सर ऑक्टेट रूल के फॉलो हो जाए इसलिए ऐसा कर रहा है। बहुत बढ़िया। तो सर इससे जो इलेक्ट्रॉन निकला होगा उसको कौन लेने के लिए तैयार है? क्लोरीन। क्लोरीन जब गैसियस स्टेट में प्रेजेंट होता है तो 287 यानी कि 17 इसका एटॉमिक नंबर होता है। After gaining one electron from sodium metal, तो भैया भाई साहब कन्वर्ट हो जाएँगे किसमें? Cl minus gas. उस दौरान इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसा रहा होगा। और प्यारे बच्चों, जब इलेक्ट्रॉन को कोई गेन करता है तो उस एनर्जी का नाम इलेक्ट्रॉन गेन एनर्जी या मैं कहूँ electron affinity, electron gain energy या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। और इन दोनों में क्या रिलेशन है तुम्हें भली बात ही पता है, माइनस के साइन था, otherwise magnitude wise they are same. क्या मेरी बात समझ में आ गई? बोलो हाँ या ना। चलो मुझे बताओ, मुझे बताओ। अब यहाँ पर तेरे पास Na plus है जो कि अपने आप में स्टेबल है, तेरे पास Cl negative है जो कि ऑक्टेट के हिसाब से स्टेबल है। Why they form NaCl then? Na plus in gaseous state it is itself stable, Cl negative in gaseous state it is itself stable, then why they form NaCl? ये NaCl क्यों बना लेते हैं भैया, तुम तो पहले से ही स्टेबल हो। और ऐसा करने पर जो एनर्जी रिलीज होती है उस रिलीजिंग एनर्जी का नाम ही लैटिस एनर्जी या लैटिस एनर्जी है। दोबारा सुन लो, दोबारा सुन लो, मुझे पता है तुम हिल गए होंगे। मैंने बोला सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन गया तो क्या बना? सोडियम प्लस, स्टेबिलिटी हो गई टू एट। क्लोरीन पर एक इलेक्ट्रॉन आया, क्लोरीन बन गया माइनस, ये भी क्या है अपने आप में स्टेबल है। अब मुद्दा यह है कि जब तू भी स्टेबल और तू भी स्टेबल है तो क्यों मिल रहे हो, क्यों मिलके कन्वर्ट होना चाह रहे हो NaCl में? तो इसका आंसर है सर आप इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी देख रहे हो, आप थर्मोडायनेमिकली स्टेबिलिटी नहीं देख रहे। एक सॉलिड और एक गैस है, दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन होगा? हमेशा सॉलिड ही होगा। अब यहाँ से एक नया कॉन्सेप्ट जनरेट कर रहा हूँ। मुझे एक बात बताओ, मेटल कौन होना चाहिए जो जल्दी से अपना इलेक्ट्रॉन दे दे? इसका मतलब जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होनी चाहिए? मिनिमम। और नॉन मेटल कैसा होना चाहिए जो जल्दी से इलेक्ट्रॉन ले ले? इसका मतलब उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एनर्जी या एफिनिटी क्या होनी चाहिए बेटा जी? मैक्सिमम। क्या फील कर पाए आप लोग? एक देने में अच्छा तो एक लेने में अच्छा। जब ऐसा होता है तो बॉन्ड बनता है बढ़िया, बॉन्ड बनता है यहाँ बढ़िया। तो इसका मतलब ये हो गया कि इलेक्ट्रॉन को देने में समर्थ है मेटल और लेने में समर्थ है नॉन मेटल, इसलिए जो आयनिक बॉन्ड बनता है वो मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है। किसके बीच में बनता है? मेटल और नॉन मेटल के बीच में। पता लग गया? अब मुद्दा ये नहीं था, मुद्दा तो ये था आज का ये क्या बवाल है लेटिस एनर्जी? एनर्जी जब भी खुद से रिलीज होती है तो बेटा उसमें डेल्टा एच की वैल्यू क्या रहती है बेटा? नेगेटिव। और नेगेटिव रहने का concern reaction will be exothermic. बोलो कोई दिक्कत है यहाँ तक किसी बालक को? कोई समस्या नहीं है। सर अगर लेटिस एनर्जी प्लस में दे रखी है तो ठीक है ना, आप उल्टा बोल रहे हो देन कि एक मोल सॉलिड को उसके गैसियस कैटायन एनायन में कन्वर्ट करने के लिए कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, तो भी लेटिस एनर्जी है। और एक मोल सॉलिड जब अपने गैसियस कैटायन एनायन स्टेबल से मिलकर बनता है तब जो एनर्जी रिलीज होती है उसका नाम भी क्या रहेगा? Lattice energy. अगर मैं तुमसे पूछूँ डिफाइन लेटिस एनर्जी तो आप क्या बोलोगे? सर एक मोल, कितने मोल बेटा? एक मोल सॉलिड बनाने के लिए from their stable cation and anion, जब ये आपस में मिलेंगे तो NaCl बनेगा, और मिलने पर जो एनर्जी रिलीज होगी उस रिलीजिंग एनर्जी का नाम क्या है बेटा जी? लैटिस एनर्जी या लेटिस एनर्जी। क्या शब्द समझ में आ गए? एक बार दोबारा बोल दूं क्या? एक
Ionic कंपाउंड के लिए।
ओनली एक बार दोबारा बोल दूं, आप मुझे बताइए इसके लिए मैं क्या बोलूंगा, अंग्रेजी बताइए। The, the amount of energy, the amount of energy required लिखूं या रिलीज वाला लिख दूं? चलो रिलीज लिख देते हैं, रिक्वायर्ड तो किताब में लिख ही रखा है। The amount of energy released when one mole of solid compound is formed from their stable cation and anion, या from their ion भी लिखते हो, लिख सकते हो, ठीक है ना, cation and anion, simply ion। तुम लोग फील कर पाए या रह गए? पक्की बात। तो बताओ क्या ये बेसिक डेफिनेशन क्लियर है मेरी क्लास के सभी बच्चों को? The amount of energy released when one mole of a solid compound is formed from their stable cation and anion. तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इसी को हम लोग बोलते हैं लैटिस एनर्जी। कौन सी एनर्जी है ये? Lattice energy. क्या मेरी क्लास के प्रत्येक बच्चे को ये बेसिक और फंडामेंटल बातें समझ में आ गई हैं? आप यहां पर कितने फैक्टर नजर आ रहे हैं जो आयनिक बॉन्ड मजबूत बनाने के लिए फेवरेबल कंडीशन रहेगी? सबसे पहला फैक्टर Ionization energy of metal must be very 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 less. Electron gain energy या electron affinity of non metal is very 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 high. तीसरा, द नेट, द नेट और the total lattice energy must be high. Lattice energy ज्यादा होनी चाहिए, क्योंकि भाई यहाँ और यहाँ मिलने से जितनी ज्यादा एनर्जी निकलेगी उतना अच्छा आयनिक कंपाउंड बनेगा। सीख पाया नहीं सीख पाए? ऐसा मानकर चल रहा हूं कि ये डेटा आपको समझ में आ रहा होगा। अभी तक तेरे टीचर ने क्या-क्या पढ़ाया, क्योंकि तुम लोग लिख नहीं रहे तो मेरा मन है कि भैया कुछ स्किप ना हो जाए तुमसे। सबसे पहले पढ़ाया metallic बॉन्ड, और metallic बॉन्ड के बारे में सारी चर्चाएं मैंने कर दी। बताया इसको सी मॉडल क्यों कहते हैं, इसको इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल क्यों कहते हैं, इसको फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल क्यों कहते हैं, टेम्परेचर का क्या इफेक्ट है, सॉफ्टनेस का क्या इफेक्ट है, डी ब्लॉक में कैसे काम करेगा, पीरियड में कैसे काम करेगा और ग्रुप में कैसे काम करेगा। क्लियर है भाई? इसके बाद कुछ सॉफ्ट कुछ हार्डेस्ट एस ब्लॉक के मेटल के बारे में चर्चा हुई, कुछ बेसिक प्रॉपर्टी के बारे में बताया, कंडक्टिविटी का बेसिक ऑर्डर बताया और केमिकल बॉन्ड क्यों बनते हैं इसके बारे में चर्चा की। To complete the octet, to complete the stability. Stability को मेंटेन करने के लिए उसको अपनी पोटेंशियल एनर्जी को मिनिमम रखना पड़ेगा। जो पोटेंशियल एनर्जी आती है आइडियली वही बॉन्ड एनर्जी है, और उस समय जो लेंथ चल रही होती है उसी का नाम क्या होता है, बॉन्ड लेंथ है। चलो जी, इसके बाद मैंने आयनिक बॉन्ड पर कदम रखा और बोला कि मेटल नॉन मेटल में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो बॉन्ड बनता है कौन सा, आयनिक। और ये डायरेक्शन लेस है, हाइब्रिडाइजेशन ज्योमेट्री और आइसोमॉर्फमेरिज्म इसका नहीं देखा जा सकता। तो क्या देखते हैं फिर इसका, आइसोमॉर्फिज्म देखते हैं, सिखाऊँगा इसको। आइसोमॉर्फिज्म अलग है और आइसोमेरिज्म अलग है, right. High melting point, boiling point, क्योंकि भैया खूब जोरदार स्ट्रांग फोर्स है, इसको तोड़ना मुश्किल बात है। जनरली एस ब्लॉक के मेटल ही आयनिक बॉन्ड बना पाते हैं क्योंकि इन्हीं की आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है। अदरवाइज तो भैया left to right ionization energy बढ़ती है, top to bottom ionization energy घटती है। चलो फिर मैंने बताया कि कैसे एन ए प्लस अपने आप में स्टेबल है, सी एल नेगेटिव अपने आप में स्टेबल है, दोनों आपस में मिलकर एक आयनिक कंपाउंड बना रहे हैं तो एक एनर्जी रिलीज हो रही है, उस रिलीजिंग एनर्जी का नाम लैटिस एनर्जी। बच्चे पता है क्या गलती करते हैं, बच्चे इसको अलग पढ़ते हैं और इस टॉपिक को अलग पढ़ते हैं, बस फंस जाते हैं। उनके लिए आयनिक बॉन्ड और लैटिस एनर्जी अलग अलग है, और जिसके लिए अलग है ना वो जाएगा ही जाएगा, क्योंकि सवाल फंसाएगा ही फंसाएगा आप लोगों को। आप ये समझिए आयनिक बॉन्ड की कंडीशन है लैटिस एनर्जी, अगर जितनी ज़्यादा लैटिस एनर्जी है उतनी ज़्यादा क्या मिलने वाली, स्टेबिलिटी। आ जाते हैं, पहले बात करते हैं इलेक्ट्रोवैलेंसी पर। किस पर बात करते हैं बेटा? Electrovalency. Sir what do you mean by the term electrovalency? Electrovalency का मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चे number of electron transfer from Metal to non metal for making कौन सा बॉन्ड? Ionic bond. बोलो गेम तो समझ में नहीं आया होगा सर, बिल्कुल भी नहीं आया। देखो तुम्हारा नाम ए एल है, तुम बेटा तीन तीन सी एल हो, आपस में जुड़ जाओ, A L C L three बना दो। बताओ जी, इस समय जो ए एल भाई साहब हैं, इसने कितने इलेक्ट्रॉन दिए होंगे? तीन। इस समय इसकी जो इलेक्ट्रोवैलेंसी रही होगी वो कितनी रही होगी? तीन। अरे समझ में तो नहीं आया भाई। मैग्नीशियम है, M G C L two बनाए बैठा है। अब बताओ इसकी इलेक्ट्रोवैलेंसी कितनी रही होगी? सर ये तो बहुत बेसिक काम पढ़ा रहे हो सर। क्लियर? अब पूछो, बोल सकते हो, स्टेबिलिटी की वजह से बोल सकते हो। Condition for ionic bond, condition for ionic bond, ionic bond की क्या-क्या कंडीशन हो सकती है मेरे प्यारे बच्चों? मेरे अनुसार सबसे पहली कंडीशन है आपके मेटल की आयोनाइजेशन एनर्जी कम होना बहुत जरूरी है। आपके मेटल की आयोनाइजेशन एनर्जी होना बहुत जरूरी है। फॉर एन एग्जाम्पल, हेलीने की रब से फरियाद, टॉप टू बॉटम दुनिया की सारी एनर्जी घटती है, चाहे वो आयोनाइजेशन एनर्जी हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉन गेन एनर्जी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हो। ये बात सर ने पहले समझाई है। इसका मतलब ये हो गया आयोनाइजेशन एनर्जी कम मिलनी चाहिए, तो भैया टॉप टू बॉटम क्या मिलेगी? कम। तो सीजियम बहुत बढ़िया है हमारे लिए। और लेफ्ट टू राइट अगर मैं बात कर दूं तो यही ऑर्डर क्या मिलेगा आप लोगों को? उल्टा मिलेगा। आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगी और यहाँ से इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी क्या होती है? बढ़ती है। ऑल्दो ये जनरल ऑर्डर है, यहाँ पर हम लोगों ने भर भर के एक्सेप्शंस पढ़े, तो हम लोगों को ये नहीं कह सकता भैया, छेड़ नहीं सकता कि भैया इसका आंसर ये कैसे। तो हम लोग पहले से ही इसमें समृद्ध हो चुके हैं, पता है प्रॉपर तरीके से कि डेटा कैसे घुमाया था। चलो इधर आएंगे सभी। कंडीशन फॉर आयनिक बॉन्ड, सबसे पहली कंडीशन है आयनिक या ionization energy of a metal should be less. जितना लो होगी उतना अच्छा मेटल है, ताकि जल्दी से इलेक्ट्रॉन दे दे और जल्दी से सीएल गेन कर ले या नॉन मेटल गेन कर ले। इसके बाद दूसरा पार्ट है बेटा low bond dissociation energy of non metal. बात भी सही है भाई। एक बात बताओ, सीएल तुम्हें चाहिए, सीएल को ही तो नेगेटिव करोगे। अच्छा सीएल कहां से बना होगा? सर सीएल आया तो Cl2 से होगा। अगर उसकी एनर्जी बहुत ज्यादा है, how can you convert into the normal Cl? समझ में आ रही बात नहीं आ रही? इसका मतलब आपको बेसिक के अलावा पीछे भी जाना पड़ेगा कि जो तुम सीएल गैसियस लेके आ रहे हो कहां से लेके आ रहे हो। तो उस केस में उसको तोड़ने वाली जो एनर्जी होगी वो कम होगी, तो वो जल्दी सीएल में कन्वर्ट होगा, जल्दी एक मोनोवैलेंट में कन्वर्ट होगा और उस केस में आपका अच्छा metallic बॉन्ड बनेगा। तो low bond dissociation energy of the non metal, then high electron affinity of non metal. सही बात।
Last and very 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 very, जितना वेरी लगा सको लगा लेना, ये जितनी बार वेरी लगाओ लगा लेना कि यही इंपॉर्टेंट है। High lattice energy, net high lattice energy. Generally भैया एक और दो ही बात लिखी जाती है, तीसरी भी लिख देते हैं आजकल, बाकी चौथी बात ये भी इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, बाद वाले बॉन्ड को तोड़ने के लिए। हमेशा हमेशा जब तक इलेक्ट्रॉन निकलेगा नहीं तब तक बॉन्ड आगे बनेगा नहीं। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी एक अट्रैक्शन है और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी उसका फेवर करने वाली है। नहीं बात समझ में? जितनी जल्दी बॉन्ड टूट रहा होगा, बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? मतलब बॉन्ड क्यों टूट रहा है? क्योंकि अट्रैक्शन क्या हो रहा है बेटा, बढ़ रहा है। समझ में आ रही है? मतलब कटआउट रूल है, जब बॉन्डिंग को पढ़ेंगे आगे तो ये बेसिक डेटा भी समझ में आता है। मैंने एग्जाम्पल सी एल रखा है, मैं यहाँ पर बार बार मोनोवैलेंट भी वर्ड यूज करना चाह रहा हूँ और बोल भी रहा था बीच में सी एल, क्योंकि आपने एन ए सी एल अभी पढ़ा है तो इसलिए मैं सी एल को रिलेट कर रहा हूँ। ऑल्दो सी एल की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज़्यादा होती है, इवन मोर देन फ्लोरीन। पुरानी बातें हटा दूँ इसको भाई, ये नोट हो गया क्या? मानकर चलूं कि ये बातें नोट हो गई हैं। देखो कितना धुरंधर पढ़ रहे हो आप लोग, आपको अंदाजा होगा अंतिम तक पहुँचते पहुँचते मजा ना आ जाए तो बता देना। आ जाओ जरा ध्यान से भैया। लैटिस एनर्जी एक टाइप का पोटेंशियल एनर्जी है, तूने मुझे बताया कि लैटिस एनर्जी एक टाइप की क्या है, पोटेंशियल, मैंने भी मोहर लगा दी, हाँ भैया। अब बताओ पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? K Q one Q T divide by R, वही लिख दिया सर ने। It is directly proportional to charge का मैग्नीट्यूड डिवाइडेड बाय रेडियस या डिस्टेंस, और डिस्टेंस किसका है सर? एक पॉजिटिव और नेगेटिव मिल रहा है तो एक पॉजिटिव आयन का और एक नेगेटिव का, एक कैटायन का तो एक एनायन का इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है आर। शब्द समझ में आ गए होंगे। अरे बात पल्ले पड़ी, मान ले बेटा ये रहा तेरा एन ए, ये रहा तेरा सी एल, ऐसे जुड़ गए, तो ये वाला डिस्टेंस हो गया आर वन और ये वाला डिस्टेंस हो गया आर माइनस, तो इनको ऐड कर दिया तो क्या बन गया आर, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस सी। अब भैया यहां पर ये बात तो तय है कि लैटिस एनर्जी चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और साइज के क्या मिलेगी बेटा, इनवर्सली। साइज के क्या मिलेगी, इनवर्सली, रेडियस के क्या मिलेगी, इनवर्सली। लेकिन कभी भी साइज से ऑर्डर अलग आए और चार्ज से ऑर्डर अलग आए तो चार्ज विल ऑलवेज डोमिनेटिंग। ऐसा क्यों? रट्टा मार दिया भैया चार्ज डोमिनेटिंग है, क्यों
हो रहा है वो तो चार्ज की वजह से हो रहा है।
ना? और कोई रीजन दे।
भाई
<laughs> और कोई online वाला बच्चा भाई मैसेज करे। देखो मेरे लाडलो, बहुत सिंपल सी बात है, टॉप टू बॉटम तुम आए, टॉप टू बॉटम जब भी चार्ज बढ़ता है या लेफ्ट टू राइट जब भी चार्ज, किसी भी स्पीसीज पे चार्ज बढ़ाओगे घटाओगे कैसे? 2.5 देखा है किसी पे चार्ज? क्या देखोगे? 2 देखोगे या 3 देखोगे? एम जी या तो प्लस टू देखोगे या एन ए प्लस वन देखोगे, ए एल या तो प्लस थ्री देखोगे। सीख पाए? क्या तुमने ए एल ढाई देख लिया है? एम जी पौने तीन देख लिया हो? नहीं देखा हो? लेकिन साइज, साइज जस्ट डबल नहीं होता। इसका मतलब टॉप टू बॉटम साइज का बढ़ना और लेफ्ट टू राइट साइज का घटना, इन दोनों में मैग्नीट्यूड का अंतर है। नहीं समझ में आया? हे मेरे प्यारे बच्चों, तुम्हारा नाम है सोडियम, तुम्हारा नाम है पोटेशियम, तुम्हारा नाम है रुबिडियम। मैं एग्जाम्पल समझा रहा हूं भाई। यहाँ लिथियम है, यहाँ बेरिलियम है, यहाँ मैग्नीशियम है, और ये कन्या सुंदर है। चलो, टॉप टू बॉटम साइज बढ़ रहा है। मैंने बोला इसका साइज है 1, तो इसका साइज लगभग 2 हो गया या 2.5 हो गया, 3 हो गया, जो भी है। यहाँ 3 मान लिया मैंने, 4 मान लिया, ऐसे मान लिया। तो लेफ्ट टू राइट साइज कितना घटना चाहिए सर? 1 यूनिट घटना चाहिए, ना घटा, 0.9 रहा। यहां साइज और घटना चाहिए, ना घटा, कितना रहा? 1.9 रहा। क्या फील कर पाए? लेकिन चार्ज, चार्ज या एन ए प्लस, तो चार्ज यहां plus two. Then who will dominate? Charge. अरे नहीं आया समझ में? हे खत्म बच्चों, ये गेम सीखो, ये इंपॉर्टेंट है। चार्ज बाय साइज रेशियो को सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि टॉप टू बॉटम जिस रफ्तार से साइज बढ़ता है उस रफ्तार से साइज लेफ्ट टू राइट घटता नहीं है, लेकिन चार्ज, चार्ज हमेशा एक का ही इंक्रीज होगा, दो का ही इंक्रीज होगा, मतलब मैग्नीट्यूड में चार्ज हमेशा बड़ा ही रहेगा। किसके रिस्पेक्ट में? साइज के रिस्पेक्ट में। आ गया वो समझ में, वरना सोचो कुछ बड़ा पढ़ा गए सर। इधर आओ भाई, साइज ऑफ एनाइन के बारे में बात करो, बहुत बढ़िया झमाझम समझ में आने वाला है अभी। थ्योरेटिकल पार्ट खत्म और अब बेसिक फंडामेंटल बातें शुरू। आ जाओ इधर आओ भाई, सभी बाल को बहुत ध्यान से देखेंगे सभी। साइज ऑफ एनाइन, दो प्रकार के एनाइन तुम्हें देखने, एक छोटा एक बड़ा। एक का नाम राम नाम रख दो गरीब और एक का नाम रख दो अमीर। रख दोगे क्या? एक का नाम क्या रख दो गरीब और एक का नाम क्या रख दोगे अमीर, या छोटो छोटू मोटू बोल दो, जैसे भी तुम्हारी इच्छा करे, जैसे जैसे तुम बोलना चाहो। कोई कार्टून के नाम पर भी रख सकते हो, रखें? कौन सा आता है एक दो कार्टून के नाम बताओ। कार्टून देखना बंद कर दिया? नहीं कर, बच्चे तो तुम हो अभी भी। टॉम एंड जेरी है ना, टॉम एंड जेरी रख सकते हो, पर मैं ही डिस्टर्ब हो जाऊंगा, रहने दो, ठीक है ना। इधर आ जाओ, साइज ऑफ एनाइन के बारे में बात करें, दो प्रकार के एनाइन हुए अपने लिए, एक रहा छोटा और एक रहा बड़ा, एक रहा स्मॉल और एक रहा कौन सा बेटा जी, लार्ज। स्मॉल और लार्ज आप लोग कर लीजिए अपने हिसाब से मैनेज कर ले। अच्छा, स्मॉल का मतलब जो स्मॉल बोला जाए, स्मॉल पढ़ा जाए, स्मॉल लिखा जाए, वो सब स्मॉल ही तो होगा। जैसे एच नेगेटिव, जैसे ओ एच नेगेटिव, जैसे ओ माइनस टू, जैसे एन माइनस थ्री। अरे बोलने में छोटापन आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ या ना? ऐसे ही एफ माइनस, ऐसे ही सी एल माइनस भी, जबकि बी आर और आई किसमें काउंट होते हैं बेटा? बड़ों में काउंट होते हैं। समझ में आया? पक्का? अच्छा बड़े काउंट कराता हूं। एन ओ थ्री नेगेटिव, बोलने में, पढ़ने में, लिखने में बड़ापन फील हो रहा है। S O four two negative, C L O four negative, P four, P O four three negative. Game समझ में आ रहा नहीं आ रहा? और ऐसे बड़े जो होते हैं वो नाम से भी बड़े हैं और ये ऐसे भी बड़े हैं। बोलो गेम समझ में आ रहा नहीं आ रहा? कार्बोनेट हो गया, सल्फेट हो गया, इस टाइप के जो बड़े बड़े हैं वो बड़े बड़े हैं। बोलो गेम समझ में आया कि नहीं आया? कह देते हैं एच नेगेटिव का साइज लगभग बी आर से नेगेटिव के बराबर है, लेकिन जब ये आयनिक स्टेट में होता है तो साइज का रेशियो जो है इसका कम माना जाता है, इंडिविजुअल स्टेट में इसको बड़ा मानते हैं। बात सही है कि एच नेगेटिव और बी आर नेगेटिव का साइज लगभग बराबर है, लेकिन बराबर फिर भी नहीं है, छोटा ही होता है एच नेगेटिव। ठीक है भाई, चलो जी मान लेते हैं कि बात आपको समझ में आ गई। अब जरा गेम समझो भाई, इसको बोल देते हैं भाई ये गरीब आदमी है और ये अमीर आदमी है। सीखो जरा ध्यान से। मैंने बोला कंपेयर लेटाइस एनर्जी, कौन सी एनर्जी है? Lattice energy. <clears throat> Compare lattice energy. जितना भी आप कोटा का माल देखोगे ना, मतलब कोटा में जो टीचरों ने लिखा हुआ है सब इसको ऐसे ही सिखाते हैं, गरीब अमीर से, गरीब अमीर, छोटा बड़ा, और बहुत ही जबरदस्त लॉजिक भी है, बहुत फटाक से चीजें सीख पाओगे आप। देखो आपने क्या देखना है, लेटिस एनर्जी। और आपको देखो एक बहुत सिंपल मेथड बता रहा हूं, ना तो तुम्हें कोई चार्ज देखना, ना ही तुम्हें कोई साइज देखना, तुम्हें देखना गरीब अमीर, अमीर अमीर को अलग करो, गरीब गरीब को अलग करो, ऐसा समझो। देखो बेटा top to bottom, top to bottom cation का साइज क्या होगा, बढ़ेगा, और लेफ्ट टू राइट कैटाइन का साइज क्या होगा, घटेगा। <clears throat> मुझे एक बात बताओ, तू बेटा गरीब है या अमीर है? बोला सर टॉप टू बॉटम में तो सबसे ऊपर हूं, तू गरीब है बेटा। और ये कौन है? ये दिमागी अरे अमीर है। अमीर गरीब तो कुछ होता ही नहीं है। <coughs> दिमागी गरीब दिमागी अरे अमीर होते हैं बेटा जी। एक झोपड़ी में बैठने वाला भी अमीर है और एक महलों में सोने वाला भी गरीब हो सकता है। एमजी जो है ये इस समय कौन है बेटा? ये भी गरीब है, और ये कौन है बेटा? अमीर है। लेकिन आप देख पा रहे हो गरीबर से आगे आगे जब जा रहे हो तो अमीरता की तरफ जाते चले जा रहे हो, तो ये क्या हो जाएगा बेटा? ये बन गया अमीर, रईस जिसको बोलते हैं। और ये पहले से ही क्या था? अमीर। अरे नहीं आया समझ में, सीख पाया नहीं सीख पाए? कोई पूछे लेटिस एनर्जी बता दो तो आप जरा कंपेयर करके बताओ लेटिस एनर्जी क्या होगी। सोचो लेटिस एनर्जी का ऑर्डर हमें एक बार बताने की कोशिश करें सभी बालक। What is the order of lattice, या मैं कहूं लेटिस एनर्जी। तो आप पहले पुराने मेथड से देख लो चार्ज बाय डेंसिटी से, अदरवाइज अपने वाले मेथड से देखो। जल्दी बताओ भाई, जल्दी जल्दी बोलो, किसका लेटेस्ट एनर्जी का ऑर्डर बता दो भाई जल्दी से। आप एक चीज समझो, कहाँ है गरीब? साइज छोटा नहीं है इसका, बेरिलियम है ये। बेटा मांगे कन्या सुंदर, अब तो सही है। तो ये गरीब अमीर की वाली बात है। सुनो भाई सुनो, अच्छा अच्छा बॉन्ड कौन बनाएगा? अरे यार तू लड़ मत यार, टॉप टू बॉटम साइज बढ़ता है, साइज बढ़ेगा तो ऑब्वियस है अमीर जो है बढ़ेगा, ऐसा समझो। तो यहाँ क्या है, एक अमीर और दूसरा भी क्या है अमीर। अच्छा मुझे बताओ अच्छा बॉन्ड कौन बनाएगा, गरीब गरीब या अमीर गरीब या अमीर अमीर? अमीर अमीर। देखा तुम्हारे अंदर भी पूरा ना मोनोपोली है, ये तो भाई सुधारने की ज़रूरत है। चलो पर क्या करें, इस तरह से पढ़ाना है तो पढ़ाना है। इधर देख भाई, इधर देख, तो क्या सीखे सर? देखो अमीर अमीर में बॉन्ड बढ़िया बनेगा, ऐसे ही गरीब गरीब में बॉन्ड बढ़िया बनता है, तो इसका मतलब ऑर्डर बिकम दिस, खत्म। ना साइज देखा ना कोई चार्ज देखा, सीधा आंसर बता डाला। सही है भाई, सीधा सीधा आंसर बता डाला। अगला आ जाओ सर, ये एल आई है, ये एन ए है, ये के है, ये आर बी है, ये एफ। भाई ये एफ तो गरीब है, छोटा होगा कि नहीं होगा एनाइन? अरे बोल दो, इसका एनाइन क्या होगा? छोटा होगा। अच्छा कैटाइन की बात करें, ये कौन है बेटा? अमीर है, इसका मतलब ये वाला गरीब मिलेगा और ये क्या मिलेगा बेटा? अमीर मिलेगा। क्या ये कौन मिलेगा? गरीब मिलेगा। क्या सर बहुत गरीब है सर ये। चलो समझ में आ गया होगा डेटा, सीख गए? अरे सीख गए, पर इसके चक्कर में कॉन्सेप्ट मत भूल जाना, पता लगे गरीब अमीर करने के चक्कर में कॉन्सेप्ट ही गायब है। अब सवाल आ रहा है, तुम टीचर के सामने करो गरीब और ये अमीर और ये देखो जी सर ये रहा लेटेस्ट एनर्जी, गड़बड़ हो जाएगी। आयनिक बॉन्ड और लेटेस्ट एनर्जी का ऑर्डर आ जाए तो this is the very very marvellous trick. आप देखो अगला,
पहले वाले में उल्टा ऑर्डर नहीं होगा, पहले वाले में उल्टा ऑर्डर नहीं होगा।
क्यों
बेरिलियम का सबसे छोटा साइज सबसे ज़्यादा साइज
यही सिखाना है ना, या कौन सा आ गया आपका एनाइन, कौन सा आ गया लार्ज, और यही गेम है। लार्ज एनाइन और स्मॉल एनाइन में रेशो बदल जाता है। इसको पढ़ाने के लिए ना पहले प्राचीन काल में मैं भी दो क्लास लेता था, कौन सा कैटायन कौन, लेकिन अब वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अब ये समझ में आ गया है कि कितना पोर्शन पढ़ाना चाहिए। सुनो, कोई गड़बड़ है पहले में सीख गए कि नहीं सीख गए? आपने कैटायन का साइज देखना है और एनाइन का साइज देखना है। एनाइन का साइज यहाँ से मिलेगा कि गरीब है या अमीर है, अमीर अमीर गरीब गरीब, अमीर गरीब वाला बॉन्ड जो है वीक होता है, खत्म।
चार्ज चेंज करना हो।
आ रहा है अगला सवाल, आ जाओ भाई सुनो। इन, इन बेटा यार ये, ये एल आई का साइज छोटा, टॉप टू बॉटम साइज क्या होता है, बढ़ता है बढ़ता है बढ़ता, बहुत बढ़ गया, तो यहाँ से इधर जा रहे हो तो अमीर हो रहा है, और फ्लोरीन तो पहले से ही गरीब है, अम, कहाँ साइज बढ़ रहा है? अरे भाई ये टॉप टू बॉटम है, लेफ्ट टू राइट कहाँ से आया? लिथियम, लिथियम सोडियम, लिखा लेफ्ट टू राइट है। ए भगवान, ए भगवान, अभी तो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? कोई बात नहीं बेटा, तबीयत मेरी खराब ऐसे ही नहीं हो रही। आ जाओ इधर आ जाओ, चलो इधर आओ, कोई बात नहीं। आज मेरे घर वाले कह रहे रहने दे, आज मत पढ़ाने जा, तेरी तबीयत खराब है तो छुट्टी कर दे। मैंने ना यार पढ़ाना तो है, बेचारे को तीन ही दिन पढ़ाते हैं, उसमें भी ना पढ़ाएँगे तो हालत ख़राब हो जाएगी। देखो भाई ये गेम समझ में आया आप लोगों को, L I F, N I F और के एफ, भाई समझ में आ गया। चलो अगला देखेंगे, अगर कभी भी साइज और चार्ज में लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा बेटा? चार्ज। ये कहानी मैं सिखा चुका हूँ। चलो सर यहाँ गरीब अमीर करने की आवश्यकता है? कभी नहीं। देख एन ए भाई ये, ये इनमें से एक कोई कॉमन तो मिलता था, अब यहाँ कॉमन ही नहीं है। बात समझ में आ रही नहीं आ रही भाई? रेशो ही अलग हो गया, तो यहाँ एन ए प्लस है, यहाँ प्लस टू है, और यहाँ कौन है प्लस। बस अगर चार्ज का ऑर्डर आ जाना भाई, इससे बेहतर कुछ है ही नहीं। चार्ज तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेटिस से, खत्म। चार्ज तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेटिस से आयनिक बॉन्ड से। अगला देख, N A F, N A two O और एन ए थ्री माइनस। अच्छा इस पे एफ माइनस है, इस पे कितना है बेटा जी माइनस टू, इस पे कितना है माइनस थ्री। तो सर चार्ज चाहे प्लस, चार्ज चाहे माइनस, चाहे ये क्यू वन हो, चाहे ये क्यू टू हो, चाहे ये प्लस हो, चाहे ये माइनस हो, दोनों किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? समझ तो नहीं पाए? अरे समझ में तो नहीं आया आपको? क्या देखना, चार्ज देखना, चार। क्या समझाऊं अमितोज बता, कहां से समझाऊं? गरीब अमीर वाला है? गरीब अमीर छोड़ दो यार, छोटा बड़ा कर लो इसको, चलो कोई बात नहीं बेटा। बेरिलियम ऊपर आता है ना सेकंड ग्रुप में, बेरिलियम से नीचे आओगे तो साइज बढ़ेगा कैटायन का, तो जब साइज बढ़ेगा तो अमीर बढ़ रहा है। और एनाइन कौन है? S O four two minus. S O four two minus का मतलब क्या हो गया? लार्ज एनाइन, भाई बता रखा है ना। तो जब अमीर से अमीर मिलेगा तो बॉन्ड बनेगा मजबूत, ज्यादा निकलेगी hydration lattice energy. Lattice energy क्या होगी इस केस के अंदर? ज्यादा होगी। और जब गरीब से गरीब मिलेगा तब भी बॉन्ड मजबूत बनेगा, लेकिन जब अमीर से गरीब मिलेगा तब बॉन्ड मजबूत नहीं बनेगा। यार इसके कोई रील वील बना देगा तो हमारे लिए आफत आ जाएगी। नहीं सर, बाइस्ड हो रहे हैं।
सर वो वाले आप यूज कर लें।
अब वो पुरानी हमारी वीडियोस में तो तुमने देख ली होगी, ठीक है, वो भी अच्छा है, लेकिन ये तुम देखो ज़्यादा एफिशिएंसी से इसको सीख पाओगे। कुछ बच्चे फ़ोटो लेते हैं, स्क्रीनशॉट लेते हैं online वाले बालक, चाहो तो तुम ले सकते हो। सौमिल समझ में आ रहा है? <clears throat> चलो इधर आ जाओ भाई सभी बच्चे। निकुंज का फ़ोन बच गया पता है, इक्यावन बावन नंबर है उसके पॉइंट पे है। चलो भैया एक और टॉपिक आ रहा, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर टॉपिक आ रहा है, इसको सीखना। <clears throat> Born Haber के बाद देखो भाई बहुत ध्यान, लेटिस एनर्जी को निकालने के लिए बॉर्न हेबर एक प्रोसेस है, वो यूज करते हैं, महा बेसिक है, ठीक है ना, उसको करा देंगे एक ही स्टेप में, कोई दिक्कत नहीं है, आज भी करा सकते हैं। सॉल्वेशन और हाइड्रेशन, क्या नाम है इसका? सॉल्वेशन और हाइड्रेशन, बड़ा ही सिंपल है। तुम कहो तो अंग्रेजी बिना पढ़ाई सिखा दूं, बिना पढ़ाई सिखा दूं तो सीखो फिर। सॉल्वेशन और हाइड्रेशन का मीनिंग क्या है? मान लो यहां पर तेरे पास एक बॉन्ड है, नाम इसका NaCl, क्या नाम है इसका? और बॉन्ड कैसे बना है सर? Na पर है पॉजिटिव, Cl पर है माइनस, यानी कि एक आयनिक कंपाउंड है, एक पोलर कंपाउंड है या आयनिक कंपाउंड है, ऐसा बोल दो। आओ बेटा तुम्हारे अंदर कुछ कुछ होता है, इस कुछ कुछ को ही बोलते हैं आयनिक बॉन्ड या आयनिक अट्रैक्शन। बहुत सुंदर। चलो अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, Na और Cl में बहुत बढ़िया प्यार से दोनों रह रहे थे। अचानक से एक पड़ोसी आया जिसका नाम है, तुम्हारा नहीं उसने, चलो बेटे आवाज आ रही है? Online buddies, hello hello hello, आवाज क्यों नहीं आ रही? हेलो बच्चे आवाज आ रही है अभी? बच्चे आवाज आ रही है? अच्छा कहाँ से नहीं, कहाँ कौन सी टर्म से छूट गया था ये बताओ। बच्चे हंस रहे हैं नालायक। कौन सी टर्म से छूट गया था बेटा? स्टार्टिंग में ही छूट गया। लो बहुत बढ़िया, बहुत बड़ी चीज छोड़ दी बेटा तुमने। चलो कोई बात नहीं, मैं एक बार दोबारा पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। <clears throat> कहाँ से छूट गया था भाई? यहाँ से पेज से ही, यहीं से गायब है। चलो भैया ठीक है, तो अब जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम देखो, हम लोगों ने हाइड्रेशन एनर्जी नहीं पढ़ी, हम लोगों ने लेटिस एनर्जी पढ़ी है, आयनिक बॉन्ड पढ़ लिया। बहुत ध्यान से सुनो। अभी क्या होगा, अभी हम लोग पढ़ा रहे हैं आपको सॉल्वेशन या हाइड्रेशन, और अंग्रेजी को पढ़ाए बिना पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना, मतलब मेन कॉन्सेप्ट। तो क्या हुआ प्यारे बच्चों, हंसेगा नहीं भाई कोई बच्चा, आराम से सुनो। ये Na है, ये पॉजिटिव और ये कौन है बेटा जी? Cl negative. अब तुम लोग अभी भी थोड़ी देर पहले सीखा कि पोलर भी है और ये आयनिक भी है। तो सर आयनिक में कुछ कुछ होता है और इसी कुछ कुछ को क्या बोलते हैं हम लोग? आयनिक बॉन्ड बोलते हैं। अब क्या हो रहा था, बहुत बढ़िया दोनों जो है हंसी खुशी अपना जीवन यापन कर रहे थे। अचानक से एक पड़ोसी आया जिसका नाम क्या था बेटा? वाटर। अब वाटर ने क्या काम किया, इसके एच पॉजिटिव से अपने इलेक्ट्रॉन को खींचा और यहां पर क्या चार्ज बना लिया? दो नेगेटिव। अब वाटर ने बोला भाई Na plus देख लो कुछ हो जाए तो, तो Na ने अट्रैक्ट होने से मना कर दिया, राइट। इसने एक और वाटर का मॉलिक्यूल लाने की कोशिश की, तो अब लगा कि जैसे मानो अब कोई अट्रैक्ट हो सकता है, ये अब भी नहीं पिघला या पिघली। अब क्या होगा? पिघला। <laughs> अब क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल ने अपनी स्कीम ही चेंज कर दी। इसने बोला नहीं, हम तुम्हें अप्रोच करेंगे ही नहीं, हम तुम्हारे काउंटर आयन को अप्रोच करेंगे, राइट। तो इसने इसके अपोजिट पेयर को अट्रैक्ट करने की कोशिश की और भाई ये तो था ही ऐसा, इसको मौके की तलाश थी, तो यहां से पॉजिटिव और ये टूटा। अब जब यही टूट गया तो कौन टूट गया बेटा जी? फिर सोडियम भी बेचारा लास्ट में टूट ही जाता है। अब क्या होता है, Cl सोचता है कि इसके साथ वो खुश रह लेगा, तो Cl जो है इसको बाद में पता लगता है किसके साथ हुआ है धोखा, क्योंकि ये एक वाटर मॉलिक्यूल है ही नहीं, ये तो बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल हैं। तो इसका मतलब बाद में असलियत पता लगी, ये समझ रहे हो ना, बॉन्ड थोड़ा डिजाइनिंग बॉन्ड बना दिया है, लेकिन आपको नहीं बनाना ऐसा, आपको ऐसे ही बनाना। और ऐसे तमाम वाटर के मॉलिक्यूल जो है इसके साथ लड़ने के लिए तैयार हो गए। तो बाद में लोगों को शिक्षा मिलती है कि घर में ही संतुष्ट रहना चाहिए, राइट। सही है, जीवन देखो कितना रिलेट कर रहा है ना केमिस्ट्री से। आ जाओ इधर आओ भाई सभी बालक, सुनो सुनो। अब ये वाटर molecule Na, Na भी सोच रहा था कि रह लेंगे तुम्हारे बिना, तो देखो कैसा बिना मिला है इसको। अलग अलग वाटर मॉलिक्यूल ने इसको भी घेर रखा है, ये अपनी फंक्शनिंग कर ही नहीं पाता बेचारा, निर्भर हो जाता है वाटर के ऊपर। बस यही है बेटा जीवन के यहां से वाटर के अलग अलग मॉलिक्यूल जाके इसको क्या कर लेंगे, अट्रैक्ट कर लेंगे। सीख गया तू? चल अब ध्यान से सुन, सुन लो। तुम, तुम्हें क्या लगता है पानी हर किसी को तोड़ने की औकात रखता होगा? किसी भी पेयर को तोड़ लेगा क्या? नहीं। किस पेयर को तोड़ पाएगा? उसी पेयर को तोड़ पाएगा जिसकी आयनिक बॉन्ड लेटिस एनर्जी से कम पाए। दोबारा सुनो, अब मैं क्या बोल रहा हूं इस प्रोसेस के अंदर सुनो क्या हुआ, सुनो। आयनिक बॉन्ड था, टूटा, हाइड्रेशन हुआ, और इस प्रोसेस में जो एनर्जी निकली उसका नाम क्या रहेगा? Hydration energy.
इसका नाम क्या रहेगा बेटा? हाइड्रेशन एनर्जी। जब किसी आयनिक कंपाउंड को पानी में डालते हैं तो पानी उस आयन को तोड़ देता है, तोड़ने के बाद अपने तरफ उसको घेर लेता है, अपने से उसको चारों तरफ से घेर लेता है। तो जो इस प्रोसेस में एनर्जी रिलीज होती है उस रिलीजिंग एनर्जी का नाम होता है हाइड्रेशन एनर्जी। अगर वो पानी है तो, और कोई और सॉल्वेंट है then it is solvation energy. कुछ बच्चे क्या करते हैं, हाइड्रेशन एनर्जी सॉल्वेशन दोनों अलग बात है उनके लिए। अरे सॉल्वेशन का मतलब ही हाइड्रेशन है, बस सॉल्वेंट पानी यूज कर लेना, सॉल्वेंट क्या यूज कर लेना, पानी। अब सुनो ध्यान से, सुनो सुनो सुनो, पिक्चर समझ में आ गई, बेसिक थी। क्या हुआ, Na टूटा, Cl टूटा, एनर्जी रिलीज हुई, हाइड्रेशन एनर्जी। मैं आपसे कह रहा हूं, क्या ये पड़ोसी हर किसी पेयर को तोड़ सकता है क्या? नहीं। किस पेयर को नहीं तोड़ पाएगा? उस पेयर को नहीं तोड़ पाएगा जहां इसकी एनर्जी बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगी। समझ पाए नहीं समझ पाए? इसका मतलब इस एनर्जी का नाम क्या था? लेटिस। और जब टूट जाएगा तब जो एनर्जी रिलीज होगी उसका नाम क्या है? हाइड्रेशन। इसका मतलब ये तभी पॉसिबल है, तभी सॉल्युबिलिटी मिलेगी। कब मिलेगी? जब हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होगी। किससे? लेटिस एनर्जी से। कब बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा? जब लेटिस एनर्जी ज्यादा होगी। क्या सीख गए आप लोग? पक्का? एक फैक्टर और है सॉल्युबिलिटी का, कहो तो बता देता हूं, नहीं तुम मना करोगे तो हम मानेंगे नहीं, बता दो, तुम मना कर दोगे सर मत बताओ तो नहीं मानेंगे हम लोग, मान जाएंगे। सॉल्युबिलिटी, तो सॉल्युबिलिटी का एक फैक्टर तो यही है ही सर, सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी क्या लिख दिया मैंने, लिलिटी लिख दिया ये तो सॉल्युबिलिटी। देखा, ये सब दिमाग का खेल होता है। Solubility is directly proportional to dielectric constant K. Dielectric constant क्या होता है? फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा है तुम लोगों ने, K Q one Q two divide by R square. जैसे वाटर का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज्यादा होता है, तुम्हें पता है सबसे जो वाटर से तो बहुत ज्यादा है, जैसे कि, अ, डी टू ओ का होता है 78, वाटर का होता है 81, ऐसी इथेनॉल का, एच टू एस ओ फोर का, लास्ट का मुझे याद है, एच एफ का I think, I think 120 होता है, ठीक है ना। बाकी ये डेटा एक बार चेक कर लेना यार। पानी का हाँ 93 होता होगा या फिर 120 होता होगा, 93 या 120, मतलब मैं तुम्हें थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, एक बार चेक कर लेना इसको डेटा को, ठीक है ना। डायरेक्ट डेटाबेस नहीं आएगा सवाल, लेकिन पता होना चाहिए एच एफ का ज़्यादा होता है, ये तय है। सुनो, ये पल्ले पड़ गई बात, तो मतलब ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बता दिया, यूज नहीं होगा अभी आपके लिए, बट मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बता दिया। चलो अंग्रेजी पढ़ लेते हैं, बहुत देर से रखी हुई है, इसको देख लो भैया, क्या कह रहा है, सॉल्वेशन या हाइड्रेशन। कह रहा है कि whenever any compound generally ionic.
और polar. Covalent is dissolve in polar solvent और इन वाटर। जब पोलर सॉल्वेंट होगा तो सॉल्वेशन होगा, पानी होगा तो हाइड्रेशन होगा। The different ion of the compound will get separate, समझ गए? Na positive, Cl negative, separate, separate हो गए अब दोनों, and will get surrounded by the solvent molecule. पानी ने उसको क्या कर लिया? सॉल्वेट कर लिया। This process is called solvation और hydration. If, if it is solvent then another solvent, another than water, it is solvation, otherwise it is hydration. And the energy released is called what? Solvation और हाइड्रेशन। जैसे लैटिस एनर्जी एक्सोथर्मिक थी, ये भी क्या होने वाली है भैया? एक्सोथर्मिक। मतलब जब एनर्जी बाहर निकलेगी तो क्या रहेगा? एक्सोथर्मिक ही रहेगा। क्या रहेगा? एक्सोथर्मिक ही रहेगा। बेटा मेरी आदत है पूरा पढ़ाना, समझ में आए या ना आए, ठीक है ना, समझ में आए या ना आए, पढ़ाता मैं पूरा हूँ। उसके पीछे का रीजन यही है कि जब एक बार सीख जाओगे ना, बार बार दोबारा पढ़ोगे तो दोबारा से सीख जाओगे, लेकिन अगर मैंने एक बार पढ़ा दिया तो उससे नीचे का ही कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, ऊपर का नहीं आएगा। इसलिए पहली बार का डेटा हमेशा स्ट्रांग रखना चाहिए, टीचर कोई भी हो, टीचर कोई भी हो, अगर हमें भी कोई टीचर इस समय देख रहा है तो पहली बार जो पढ़ाओ जबरदस्त पढ़ाओ, जबरदस्त पढ़ाओ भाई, जहाँ से डेटा उठा के पढ़ा सको पढ़ाओ, पर पहली बार में संपूर्ण डेटा पढ़ाओ। ये मत सोचो कि बच्चा भाग जाएगा या बच्चा नहीं पढ़ेगा, जबरदस्त पढ़ाओ। अच्छा बच्चा जो होगा उसको देखेगा, टिकेगा, और जिसको जाना होगा बेटा वो जाएगा ही जीवन में एनएसीएल की तरह। चलो
जैसे आयनिक पोलर हो गया, जैसे फिर नॉन पोलर नॉन पोलर, ये भी
सेम सेम पोलर सॉल्वेंट बदल ले, बस नॉन पोलर कर ले।
तो उसमें भी सॉल्वेशन डिफाइंड रहेगा।
बिल्कुल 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 भैया बात समझ में आ गई? उमंग बता दे, डेटा क्लियर है तेरा? अगला सवाल ये रहा कंप्यूटर स्क्रीन पर। हाइड्रेटेड रेडियाई सुना होगा आप लोगों ने, काफी बहुत परेशान। अगर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में ना आए समझ में तो बताइयो कि हाइड्रेशन एनर्जी तुझे परेशान कर जाए तो, रेडियाई तुझे परेशान कर जाए तो अब बताइयो। हाइड्रेशन जो एनर्जी होती है, हाइड्रेशन एनर्जी किस बात पर डिपेंड करती है बेटा जी? बहुत ध्यान से सुनना भाई सभी बच्चे। जैसे मैंने आप लोगों से एक बात कही है, बहुत ध्यान से सुनना भाई सभी बालक। मैंने बोला हाइड्रेशन एनर्जी, कौन सी एनर्जी है? हाइड्रेशन। सुन, इधर आएँगे भाई सभी बालक, इधर सुनो। तुम्हारा नाम है हाइड्रेशन एनर्जी या रेडियाई। पहले रेडियाई की बात कर लेते हैं, फिर मोबिलिटी की बात करेंगे। रेडियाई का मतलब रेडियस, हाइड्रेशन मतलब पानी के साथ, यानी कि वाटर के साथ कंबाइन हो चुका molecule. सी तुम्हारा नाम बेटा लिथियम। सुनो, ऐसे था, एल आई सी एल था, क्या था? पानी ने घेर लिया और इसने अपने बॉन्ड को ब्रेक कर दिया, तो यहाँ से बॉन्डिंग ब्रेक हुई और सी एल और एल आई के अराउंड कौन आ गए बेटा जी? बहुत सारे पानी, फंस गया कौन? एल आई और सी एल, हाँ या ना? अब क्या हुआ, कहानी कुछ ऐसी है, सुनो सुनो सुनो, आप सुनो, बस भावना को सुनो बेटा। ये नाम है लिथियम, इसका क्या नाम है? लिथियम। लिथियम प्लस थे, और यहाँ पानी आए, यहाँ पानी आए, यहाँ पानी आए, यहाँ पानी आए, और पानी पानी हो गया। जहाँ जाओगे वहाँ पानी, जैसे जाओगे वैसे पानी। अब तो भाई लिथियम कह रहा भाई फंस गए यार, ना हिल सकते ना आगे कहीं चल सकते, ये पानी पानी हो गया। बोलो गेम समझ में आ रहा है? और ऐसा पानी पानी हुआ, ऐसा पानी पानी हुआ कि यहाँ से, यहाँ से ये जो लिथियम था ये एक काइंड ऑफ स्पीयर बन गया पानी पानी का। और ये वाला जो डिस्टेंस था, इसी डिस्टेंस को लोगों ने कहा रेडियाई। और किसकी रेडियाई है? एक्वस सॉल्यूशन की, तो नाम रखा हाइड्रेटेड रेडियाई। क्या नाम रखा? हाइड्रेटेड। मुद्दा ये नहीं है हाइड्रेटेड रेडियाई सीखना, मुद्दा कुछ और है। मुद्दा ये है कि बताओ अगर ये एल आई ज्यादा प्लस होगा या यहाँ जो भी मेटल होगा, मान लो एम जी प्लस टू होता, तो इसका मतलब क्या होता? ये ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल को घेरता, ये ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल को घेरता। और, और अगर ये कम होता तो कम को घेरता। तो मुझे बताओ, ये इसका नाम है लिथियम, इसका नाम है सोडियम, इसका नाम है पोटेशियम, इसका नाम है रुबिडियम, इसका नाम है सीजियम। बेटा टॉप टू बॉटम बढ़ते हैं तो चार्ज बाय साइज घट जाता है। साइज बढ़ेगा टोटल वैल्यू घटेगी, charge become common, yes और नो। और चार्ज बाय साइज घट गया मतलब कौन घट गया? अट्रैक्शन घट गया सर। और अट्रैक्शन घट गया तो कौन घट गई सर? घट गया कौन सर? घट गया हाइड्रेशन, या मैं कहूँ हाइड्रेटेड रेडियाई। समझ में तो नहीं आई? रेडियाई क्या हो गई बेटा जी? ये रेडियाई घट गई। अब देखो सुंदर बात समझना चाहोगे? देख अगर मैं तुझसे सवाल दे देता, सुन ले, मैं तुझे सवाल दे देता, ये लिथियम है प्लस और ये है आपका कौन होता है नीचे, sodium plus, potassium plus, rubidium plus, ये है कोई। और प्यारे बच्चों अगर ये गैस होता, गैस, और मुझसे कोई साइज का ऑर्डर पूछ लेता, साइज का ऑर्डर बता दे भाई, तो मैं क्या आंसर देता sir? Top to bottom size will increases. इसका मतलब सबसे पहले लिथियम, उसके बाद सोडियम प्लस, उसके बाद पोटेशियम प्लस, उसके बाद रुबिडियम प्लस। बड़ी बात सीख के जा रहे हो तुम लोग आज, बहुत बड़ी बात। लेकिन अगर यही, यही लिथियम अगर मैं कर दूँ lithium plus aqueous, sodium plus aqueous, potassium plus aqueous और आरबी प्लस एक्वस, तो बेटा जी पिक्चर बदल जाएगी।
और क्यों बदल जाएगी? उसका रीजन ये है कि सर एल आई प्लस की charge density charge by size ज्यादा है, जबकि इन सब का साइज बढ़ने से चार्ज बाय साइज घट गया, अट्रैक्शन घट गया, इसलिए, इसलिए क्या हो जाएगा भाई, जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज रहेगा उतना ज्यादा ही तो वाटर मॉलिक्यूल अट्रैक्ट करेगा, और जितना ज्यादा अट्रैक्ट करेगा उतना ज्यादा बड़ा स्पीयर बनता चला जाएगा। यही अगर वीक हो गया तो पानी नहीं जाएगा इसके साथ, वीक हो जाएगा, रेडियाई कम हो जाएगी। क्या सीख पाया नहीं सीख पाए? हाँ या ना में जवाब दे दो। क्या बेसिक बातें सीख पाए? अब मुझे बताओ आयनिक मोबिलिटी, बस एक छोटी सी बात बता दो, अगर किसी के अराउंड ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल हैं तो क्या वो मूव कर पाएगा? जब नहीं मूव कर पाएगा तो आयनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी? कम। तो इसका मतलब ionic mobility is inversely proportional to hydration radii. बोलो नहीं समझ में आए? अगर ऊपर वाले का ऑर्डर लिखना पड़ जाए, arrange into the ionic mobility, then how can you write? Sir बिल्कुल सिंपल ऑर्डर हो जाएगा सर, जो रेडियस एक्वस के साथ है उसका अपोजिट वाला टर्म यहां मोबिलिटी मिलेगी। तो बताओ सबसे ज्यादा मोबिलिटी इनमें से किसकी होगी? आरबी की, आरबी प्लस एक्वस से यस और नो। क्या सीखे? बड़ी बात सीखे। पानी की प्रेजेंस में जो तुम्हें आयन दिखाई दे रहा है ना बड़ा, वो एक्चुअल में छोटा होता है, क्योंकि वहां पर कौन सी एनर्जी लग रही होती है? हाइड्रेशन रेडियाई लग रही होती है। कितने बच्चे कॉन्सेप्ट को सीख गए? रेज हैंड, जिनको इफेक्टिवली कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। सुंदर बात, आप इसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए, फिर आगे हम लोग मूव करते हैं। बात नहीं रे, इधर आओ भाई।
उसके सरफेस एरिया पे डिपेंड नहीं करेंगे लिथियम के साइड।
किसी बात पे नहीं, केवल एक ही फैक्टर पे डिपेंड करती है जो हाइड्रेशन आपको दिखाई दे रहा है। सी बच्चा, पहला फैक्टर समझ में आया कि एक्वस सॉल्यूशन में जितना छोटा साइज होगा उतना बढ़िया हाइड्रेटेड रेडियाई रहेगी, और जितनी ज्यादा रेडियाई होगी उतनी कम क्या रहेगी बेटा, मोबिलिटी रहेगी। अगला देखेंगे सभी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बता दीजिए भाई। आप थोड़ा दिमाग लगाइए, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का जो रेशियो रहता होगा, जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का रेशियो आप लोग देखते होंगे वो क्या देखते होंगे बेटा? इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कितना आयनिक मूवमेंट हो रही है, सही बात है। आयनिक मोबिलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कौन रहता होगा भाई? इलेक्ट्रिकली कंडक्टिविटी का क्या मतलब हुआ कि कौन आयन कितना ज्यादा कंडक्टिविटी कर रहा है, कर रहा है का मतलब क्या हुआ कि आयनिक मोबिलिटी, आयनिक मोबिलिटी जो भी आप पढ़ोगे, सुन ले, is directly proportional to what sir? Electrical conductivity, electrical conductance या कंडक्टिविटी। चलो इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं तरीके से। सुनो भाई, सुनो सुनो सुनो, N A plus, M G plus two और ए एल प्लस थ्री है, ठीक है। सबसे पहले मैं पूछ रहा हूं इन गैसियस फेस, गैसियस फेस में साइज बताओ। तो आप क्या ऑर्डर देने वाले हो जल्दी से बताओ। सर एन ए प्लस का गैस में साइज छोटा होता है एम जी प्लस टू से, ए एल प्लस थ्री से, और ये डेटा आप लोग समझ पा रहे होंगे, सही है गलत है?
नहीं होगा गलत है।
तो तुम तो यस कर रहे हो अभी, लेफ्ट टू राइट नहीं है गधो ये, तो क्या बोलोगे सर इस ऑर्डर को ठीक कर दो। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? समझ में आ रहा भाई? कॉन्शियस होके बैठो।
सर या तो चार्ट में
सबसे बढ़िया अपना वही है सर का जाता है।
आजा आजा इधर आ। तो क्या काम करोगे सर? नॉर्मली देखें तो क्या होना चाहिए ऑर्डर ऐसा, लेकिन अगर इसी को मैं कौन से फेस में देखूंगा? एक्वस फेस, और एक्वस फेस को हम लोग क्या बोलते हैं? हाइड्रेटेड रेडियाई। तो ऑर्डर क्या मिल जाएगा मुझे? ऐसा मिल जाएगा। सीख पाए? अच्छा, एक्वस भी हो गया। अगर मैं आयनिक मोबिलिटी देखूंगा, आयनिक मोबिलिटी या मैं कहूँ इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, तो ऑर्डर फिर से क्या हो जाएगा? उल्टा। तुम लोग सीख पाए नहीं सीख पाए? कितने बच्चों को ये बेसिक और फंडामेंटल बातें क्रिस्टल क्लियर हो चुकी है भाई? यहाँ तक कितने बच्चों को कोई समस्या नहीं है, बढ़िया तरीके से ये डेटा आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए, राइट। अब क्या रह गया, पाँच मिनट का एक टॉपिक और रह गया, उसको थोड़ा सा और देख लेते हैं, निपटा लेते हैं। चलिए देखिए इधर आएंगे भाई सभी बच्चे। अब बात कर लेता हूं मैं, कुछ ना सॉल्युबिलिटी के क्वेश्चंस होते हैं। सॉल्युबिलिटी क्वेश्चंस क्या है ये? इसमें आपको एक ही चीज देखना है, डिफरेंस इन रेडियस। जितना ज्यादा रेडियाई में डिफरेंस होगा, जितना ज्यादा रेडियाई में डिफरेंस होगा, जितना ज्यादा डिफरेंस इन रेडियाई होगा, उतनी ज्यादा क्या मिलेगी तुझे? सॉल्युबिलिटी मिलेगी। क्या मतलब है सर इस बात का? देखो पहले आपने क्या देखा, पहले आपने देखा लेटिस एनर्जी। क्या देखा? Lattice energy. मुझे एक बात बताओ, लेटिस और सॉल्युबिलिटी का रिलेशन क्या था? अपोजिट था या नहीं था? जिसकी लेटिस एनर्जी ज्यादा है उसकी हाइड्रेशन एनर्जी कम मिलती थी, हाइड्रेशन कम मतलब सॉल्युबिलिटी कम। गेम समझ में आ गया? अब मैं क्या कह रहा हूं आपको, इसका मतलब पहले आपने देखा अमीर अमीर गरीब गरीब, अब क्या देखना है? अमीर गरीब, खत्म। अरे सीख पाए नहीं सीख पाए? अरे गेम समझ में आया कि नहीं आया? ये देख क्या लिख रखा है सर ने, डिफरेंस इन रेडियाई बढ़ने से जितना ज्यादा डिफरेंस बढ़ेगा रेडियाई में उतनी ज्यादा क्या मिलेगी? सॉल्युबिलिटी। अर्थात मैंने बोला ये बेटा एल आई एफ, तो जरा चेक कर लें कौन अमीर कौन गरीब। सर भाई ये एल आई छोटा सा है सर, ये तो गरीब आदमी है, और एफ नेगेटिव बहुत गरीब है सर। यहां जाओ, ये क्या है सर? ये अमीर है, और ये क्या है? बस सर मिल चुका है प्रोग्राम।
ऑर्डर किसका पहले ये ध्यान से सुन लो, सॉल्युबिलिटी। और यही अगर मैं लैटिस एनर्जी पूछूं, यही आयनिक स्ट्रेंथ पूछूं, उल्टा। <clears throat> बोलो गेम समझ में आया कि नहीं आया भाई? ये गेम समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आगे आ जाओ, सुन ले, यहाँ आ जा, इधर आ जा भाई, बच्चा इधर देख, ये बड़ा है मतलब अमीर आदमी है, गरीब है, ये कौन है, ये कौन है? समझ में आ गया ऑर्डर? बीई क्या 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 होता पूछ लो। अभी रुक जाए यार, हम सेकंड पे हैं तो फोर्थ कर रहा है। गेम समझ में आया कि नहीं आया? नेक्स्ट आ जाओ। L I two O, N A two O, R B और सी एस वाला बताओ बेटा, लगाओ दिमाग, लगाओ बेटा दिमाग जल्दी जल्दी। कौन सा फैक्टर यूज करोगे? गरीब गरीब, जल्दी बता बता। सर सीधी सी बात है सर, ये सर मुझे अमीर दिखाई दे रहा है, ये भाई मुझे गरीब दिखाई दे रहा है। यहाँ इस केस में दोनों दोनों क्या नजर आ रहे हैं? गरीब गरीब। आंसर हो चुका है। यहाँ आ जाओ, बी ए छोटा, एम जी बड़ा, बड़ा बड़ा, ये बहुत बड़ा। इसका मतलब ये क्या है बेटा? अमीर। और ये भी क्या है? अमीर। ये अमीर अमीर को सीखना पड़ेगा बेटा जी। इसका मतलब ये अमीर अमीर, और ये क्या है बेटा?
ये भी अमीर है।
ये है बेटा जी गरीब, और ये क्या है? अमीर।
सर वो भी अमीर है।
ये, ये मैं गलती से इसको लिख गया हूँ, ये बीई है, ये गरीब है और ये क्या है बेटा? अमीर है। अरे सीख पाया नहीं सीख पाए? सीखे तो नहीं हो? जल्दी बताओ, सीखने नहीं चाहिए हो, हो जाएगा। अगला बताओ, M G F two, C F two, C R F two, B F two, जल्दी बता दो कैसा होगा बेटा। सर ये कौन है सर? ये गरीब है सर। और ये भी कौन है सर? सर ये कौन है सर? सर ये कौन है सर? खत्म हो चुका आंसर। तुम देखते रह जाओगे और आंसर चट से खत्म, कोई दिमाग नहीं लगाना कहीं भी कैसे भी। लेकिन लॉजिक को मत भूलना भैया, साइज वाइज चार्ज रेशो को मत भूलना। पता लगे कोई तुमसे पूछे और फिर वो तुम्हारे चक्कर में हमें भी गालियां पड़ रही हैं, ये क्या गरीब और अमीर सीख के आ गया। एल आई पॉजिटिव, ये वाली बात नेगेटिव, ये पॉजिटिव है नेगेटिव। भाई सी खतरनाक अमीर है ये, क्लोरेट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? क्लोरेट। तो भैया क्लोरेट आ गया है तो ऑब्वियस है सर कि सर ये कौन है सर? ये अमीर है और ये भी अमीर है सर। ये भाई साहब क्या है? गरीब है, ये क्या है? अमीर है। बस सॉल्युबिलिटी की बात है सर।
नहीं सीख पाए? यही लैटिस एनर्जी होती, अमीर अमीर गरीब गरीब। यहाँ जाओ, यहाँ एक एक्सेप्शन है, इन फर्स्ट ग्रुप, कौन से group? In first group bicarbonate और कार्बोनेट, पहले ग्रुप के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट में हाइड्रेशन एनर्जी से ज्यादा डोमिनेट कर जाता है लैटिस एनर्जी, हाइड्रेशन एनर्जी से ज्यादा डोमिनेट कर जाता है लैटिस एनर्जी। उस केस में गरीब गरीब अमीर अमीर। नहीं सीख पाए भाई? हम लोगों ने लैटिस एनर्जी का डोमिनेशन क्या सीखा है? गरीब गरीब अमीर अमीर। और हाइड्रेशन एनर्जी का क्या सीखा है? गरीब अमीर अमीर गरीब। गेम समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? तो यहाँ इस केस में क्या करना है सर? ऑर्डर उल्टा कर देना। उस केस में एन ए है और ये के है, किसका साइज बड़ा है? इसका। लेकिन भैया इसकी सॉल्युबिलिटी क्या रहेगी? उल्टा तो नहीं बोल दिया मैंने? नहीं, ये कौन है? ये कौन है? ये अमीर है, ये भी तो अमीर है। और ये कौन है? ये इसके रिस्पेक्ट में गरीब है और ये क्या अमीर है। बिल्कुल सही आंसर है, ये आंसर है इसका। तुम ना सीखे, सीख गए ना? पता लग गया कौन कब कैसे डोमिनेट करेगा। ऑनलाइन वाले बच्चों बताना जरा, ऑनलाइन स्टूडेंट्स एक बार बताना, समझ में आया? आफिया, अक्षत जैन, आरिफ,
फिर हमको कोई पूछेगा तो उससे भी यही
<laughs> सिदानी, बताओ जरा, गेम समझ में आया बेटा? चलो कक्षा में आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, मस्ती से पढ़ते हैं। और सुन लो, बाद में रोना मत शुरू कर देना कि सर बताया नहीं था। टेस्ट है आप लोगों का दस तारीख को। क्या क्या आ रहा है बेटा? सबसे पहले आ रहा है रेडॉक्स। रेडॉक्स के कौन कौन से पार्ट आएँगे? सबसे पहला आएगा बैलेंसिंग, ऑक्सीडेशन स्टेट, और तीसरा क्या आ रहा है? तीसरा आ रहा है आप लोगों को एन फैक्टर। एक चैप्टर ये हो गया, एक चैप्टर ये हो गया पीरियोडिक, सुन ले, पीरियोडिक आ रहा है कंप्लीट, और तीसरा आ रहा है बेटा केमिकल बॉन्डिंग। जितना केमिकल बॉन्डिंग हो जाएगा उतना। तीन टेस्ट होंगे, तीन टेस्ट। सबसे पहला टेस्ट होगा JEE मेन और नीट, हाँ जी, केवल केमिस्ट्री आएगी इसमें। और दूसरा टेस्ट होगा जेई एडवांस पेपर वन, और तीसरा होगा JEE advance paper two. Paper one paper two एक दिन में लेंगे और ये एक दिन में लेंगे, यानी कि एक वीक में ही होगा ये सारा प्रोग्राम। इसमें नीट होगा, इसमें नीट होगा, इस वाले में और नीट, दो नीट होंगे, दो नीट होंगे।
तीन अलग अलग।
अरे तीन अलग अलग टेस्ट हैं, दो दिन यूज होंगे। पहले दिन में जेईई मेन और नीट होगा, दूसरे दिन में जेई एडवांस दोनों पेपर और नीट का ही पेपर होगा। एक ही हफ्ते में होंगे।
केमिकल बॉन्डिंग का सीधा।
हाँ सीधा एडवांस, ये सब एडवांस चल रहा है अभी। चलो, thank you so much to all of you.
दूसरी वाली स्टेट में जो अगर बेरियम क्लोराइड आएगा तो।